रोहन को मारने के लिए दुरुफ के क्लासमेट नील ने अपने भाई को बुलाया था, लेकिन शेर बनकर एंट्री लेने वाला नील का ये भाई, रोहन को देखकर डरपोग बिल्ली बन गया था. अपने भाई को रोहन के आगे धर-धर कांपता देखकर नील हैरान था, और सोच रहा था कि आखिर उसका भाई रोहन से लड़े बिना ही उससे देखकर इतना क्यों डर रहा था. दरसल नील का ये भाई और कोई नहीं बलकि रिया का एक्स बॉइफ्रेंड लोकेश था, जिससे लास्ट टाइम क्लब में रोहन ने ऐसा चमकाया था कि वो दुम दबाकर भाग गया था, और इस बार भी जब उसने देखा कि उसके सामने वही रोहन खड़ा है, जिसने लोकेश ने निकिता के सामने नील का कान पकड़ कर दुरुप को कभी न तंग करने की हिदायत दी थी, इससे नील को बड़ा ही एम्बैरस्ट फील हुआ, वो उस समय तो अपमान का कड़वा घूट पी गया, लेकिन उसके मन में अब दुरुप को लेकर नफरत और भी बढ कर दिया था, और वो सभी भी अपने अपने बच्चों को घर ले गए थे, इधर दुरुव निकिता के पास नर्वस होते वे गया, दुरुव ने उदास मन से कहा, कोई बात नहीं दुरुव, वैसे भी उन बदमाश बच्चों को सबक सिखाना जरूरी था, और मैंने देखा कि कैसे वो तीन थे और तुम अकेले, लेकिन फिर भी तुम उनसे डरे नहीं, हाँ ये अलग बात है कि उन्होंने तुम्हें पीट दिया, बट तुम जिस तरह बहादुरी दिखा कर उनका मुकाबला कर रहे थे, वो लाजवाब था, निकिता के मुँसे अपने लिए तारीफों के फूल जड़ते देखकर, दुरूफ की खुशी का ठिकाना नहीं रहा, उसने सोचा कि निकिता को प्रपोस करने का ये बड़ा अच्छा मौका है, वो निकिता को अपने दिल की बात कहने ही वाला था, कि तभी रोहन का फोन बजा, अब क्या हंगामा कर दिया तुमने, मुझे अभी कैफे वालों का फोन आया, किंजल फोन पर बरस्ती हुई रोहन से बोली, मैंने कुछ नहीं किया, वो तो स्कूल के कुछ बच्चे दुरुव को मार रहे थे, और रोहन अपनी सफाई दे ही रहा था, कि तभी किंजल टेंशन में बोल पड़ी, इतना सुनकर, दुरुव ने फोन दुरुव के हाथ में थमा दिया, अबर आख को एक्स्चा के सोच रहे हैं, तो तेले ग्राम के सर्ज मारे सीज़ में तुमने या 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 वो तैन ताउजन नेम्बर्स वाले चैनल में जोईन हो आख को एक्स्चा पूछा, इस पर दुरुव बोला, नहीं मौसी, इसके कोई जरूरत नहीं है, रोहन ने सब सम्हाल लिया, वो नील ने अपने गुंडे भाई को बुला लिया था, लेकिन रोहन को देख कर वो ऐसा डरा कि दुम दबा कर भाग निकला, इतना कहकर दुरुव हासने लगा, किंजल ने कहा, इस पर दुरुव ने फोन वापस रोहन के हाथ में थमा दिया, तो तुमने फिर दुरुव को बचा लिया हाँ? किंजल रोहन से बोली, हाँ, मतलब वो तो बचाना ही था, आपने उस पर नजर रखने को जो बोला था, और वैसे भी, एक छोटे बच्ची को यो पिकते हुए मैं कैसे देख सकता हूँ? रोहन कैजूली बोला, हम, गुड वर्क, अच्छा पार्टी हो गई हो तो दुरुव को जल्दी घर छोड़ दो, और जादा लेट मत करना, किंजल बोली, जी मिस किंजल, रोहन ने जवाब दिया, और फिर फोन कट कर दिया, कि निकिता को लेने उसके पेरेंट्स आ गए थे, और वो उनके साथ कार में बैठ कर जा रही थी, धत तेरी की, फिर से निकिता को प्रपोस करने का प्लैन फेल हो गया, दुरुव उदास होकर बोला, उसने ये बात धीरे से ही बोली थी, लेकिन रोहन ने सुन लिया, फिर गुटने के बल जमीन पर पैठा और एक हाथ दुरुव के कंधे पर रख कर उसकी आखों में आखे डाल कर बोला, पता है, लाइफ में फेल होना भी अच्छी बात है, हर फेलियर हमें कुछ न कुछ सिखाता है, लाइफ में आगे बढ़ने की प्रेरणा देता है, हमें पहल अखों में आखे डाल कर बोला, पार्टनर, मैं सिर्फ बारा साल का हूँ, ये ग्यान की बात है न मेरे दिमाग के ऊपर से जाएंगी, तुम बस मुझे ट्रेनिंग देने के बारे में सोचो, फिर निकिता खुद मेरे पास दोड़ी चली आएगी, और हाँ, ये ग्यान जब्द सुनते ही, रोहन को रिया की याद आ गई, वो भी ऐसे ही उसे ग्यान चंद बोल कर चिढ़ाती थी, तभी उसे याद आया कि आज उसे रिया के साथ डिनर करने भी जाना है, अच्छा ठीक है, अब जल्दी चलो, मैं तुम्हें घर ड्रॉप कर देता हूँ, मुझे सॉरी, बट मुझे किसी के साथ डिनर करने जाना है, तो तुम्हें घर जाना ही होगा। ये सुनते ही, द्रॉप एक्साइटेड हो गया, डिनर? किस के साथ? तुम्हारी गर्ल फ्रेंड? ये सुनकर, रोहन नर्वस हो गया, और बोला, गर्ल फ्रेंड नहीं, दोस्त। इस उनके बीच आज नहीं तो कल प्यार हो ही जाता है। द्रॉप की ये बात सुनकर, रोहन और भी नर्वस हो गया, और वो टॉपिक चेंज करते हुए बोला, तुम ये सब छोड़ो, और कार में बैठो, हम तुम्हारे घर चलते हैं। इतना बोलकर, रोहन द्रॉप का हाथ प द्रॉप भोली सूरत बनाते हुए गिडगड़ाया। नहीं, मिस किंजल ने कहा है कि तुम्हें सूरज ढ़लने से पहले घर चोड़ना है। कार ड्राइव कर रहे रोहन ने कहा। यार, मैं जानता हूँ अपनी किंजल मौसी को, वो रात को बारा बजे से पहले नहीं आने वाली, उसके पहले तुम मुझे घर ड्रॉप कर देना, उन्हें नहीं पता चलेगा। धुरुव ने रोहन को मनाने की कोशिश की, लेकिन रोहन अभी भी नहीं माना। देखो, यदि मिस किंजल को पता चल गया, तो मैं मुसीबत प्रचाऊंगा। वैसे भी बड़ी मुश दाला था और तुम्हारी जाब भी बचाई थी। ये सुनकर रोहन कुछ नहीं बोला और वो इस बारे में सोचने लगा। तभी द्रुव ने रोहन का हाथ पकड़ लिया और जिद करते हुए बोला। ले चलो ना पातनर, वैसे भी निकिता की बर्थ ने पाटी बीच में ह रुख गई तो वहाँ कुछ खा भी नहीं पाया। तुम डिनर पर जा रहे हो तुम मुझे भी ले चलो। सोच लो यदि भूख के मारे मुझे चक्कर वक्कर आ गए तो लेने के देने पड़ जाएंगे। इतना कहकर दुरुव सर पर हाथ रखकर चकर आने का नाटक करने लगा। ओ नो लगता है मेरा सर अभी से घूम रहा है। अच्छ अच्छ ठीक है अब ये नौटं की करना बंद करो। चलते हैं डिनर पर। लेकिन फिर तुम्हें जल्दी घर छोड़ दूँगा। रोहन ने द्रुव की जिद के आगे हार मानते हुए कहा। ओ थैंक यू द्रुव खुशी से उचल पड़ा और रोहन को गले लगा लिया। जिससे रोहन को आउक्वर्ड लेकिन अच्छा फील हुआ। कुछ तेर बाद रोहन की गाड़ी आहुजा कॉर्पॉरेशन के बाहर आकर रुख गई। वाउ। तुम्हारी गर्ल्फ्रेंड इतनी बड़ की बिल्डिंग में काम करती है। द्रुव आसमान को चूते आहुजा कॉर्पॉरेशन को देख कर बोला। ये सुनकर रोहन फिर सक पकाया। देखा द्रुव आखरी बार समझा रहा हूँ। रिया मेरी गर्ल्फ्रेंड नहीं है, सिर्फ दोस्त है। ओ रिया, तो ये है ना द्रुव ने फिर से रोहन को चेड़ते हुए कहा। इस पर रोहन ने अपना माथा पकड़ लिया। जैसे कह रहा हो कि इस बच्चे का कुछ नहीं हो सकता। फिर रोहन ने द्रुव को आहुजा कॉर्पॉरेशन के अंदर ले जाना सही नहीं समझा। और उसने रिया को ही क अच्चा कौन है। रिया ने रोहन के पास आकर पूछा। अब रोहन कुछ बोलता तभी द्रुव बीच में बोल पड़ा। इतना कहके द्रुव ने रोहन को कसकर गले लगा लिया। ये सुनकर रिया के पैरो तले जमीन ही खिसक गई। क्या? रोहन तुमारा बच्चा भी रिया ने हैरान होकर पूछा। तभी रिया का ये शौकिंग रियाक्शन देखकर द्रुव जोर-जोर से हसने लगा। रिया ये देखकर और भी कन्फ्यूज हो गई। बस करो द्रुव और मजाक नहीं। रोहन ने द्रुव को डांटते हुए कहा। फिर वो रिया से बोला ये द्रुव है, मैं जिस नाइट क्लब में जॉब करता हूँ, उसकी एक मेंबर का भांजा। ये सुनकर रिया की जान में जान आई। लेकिन अभी भी वो थोड़ा कन्फ्यूज थी। लेकिन ये तो मैं पापा क्यों बोल रहा है। रिया ने पूछा। क्योंकि इस पर हम सारा कन्फ्यूजन दूर हो गया और वो भी कार में बैठ गई। हाला के द्रुव रोहन के पास आगे बैठा था, इसलिए रिया को पीछे बैठना पड़ा। हेलो मिस रिया, आएम द्रुव। द्रुव ने पीछे पलटकर रिया की और हाथ पढ़ाया। ओ, तो तुम्हें मेरा नाम भी पता है, नाइस टू मीट यू द्रुव। रिया ने एक प्यारी मुसकान के साथ द्रुव से हाथ मिलाते हुए कहा, हाँ, रोहन ने आपका नाम बताया। द्रुव मुसकराते हुए बोला, अच्छा, और क्या-क्या बताया रोहन ने मेरे बारे में। इतना कह रहा हूं कि मैं उस अपनी girl friend दुरुव बड़ा चड़ा कर बोल ही रहा था कि रोहन ने अपना एक हाथ दुरुव के मुँँ पर रख दिया और रिया की और देख कर बोला मैंने कहा था ना ये बहुत मजाग करता है तुम इसकी बातों को seriously मत लेना ये सुनकर रिया awkward होकर हसने लगी तभी दुरुव ने रोहन का हाथ अपने मुँ से हटाया और रिया की और देख कर बोला हाँ रिया मैं तो मजाग कर रहा था रोहन ने तुम्हारी कोई तारीफ नहीं की बलकि बुराई की ये बहुत बेकार है, नक चड़ी है, पखबख करती रहती है दुरुव रोहन के मजे लेते हुए और बोला तभी रोहन ने फिर से दुरुव के मुँ पर हाथ रख दिया और वो तंग आकर अपने दोनों हाथ जोड कर बोला चुप रहने का क्या लेगा मेरे भाई एक आइसक्रीम दुरुव फट से बोला ठीक है दिला दूँगा लेकिन तब तक अपने मुँ पर जिप लगा लो रोहन ने कहा तभी दुरुव अपने पैंट की जिप खोलने लगा अब ये क्या कर रहे हो रोहन ने हैरान होकर पूछा तुम नहीं बोला ना की मुँ पर जिप लगा लो तो अभी मेरे पास सिर्फ पैंट में ही जिप है इतना बोलकर दुरुव हसने लगा उधर पीछे बैठी रिया भी जोर-जोर से हसने लगी उसे दुरुव और रोहन की नोग जोग देखकर बड़ा मजा रहा था ये देखकर फाइनली रोहन भी हस पड़ा ये शायद पहली बार था जब रिया ने रोहन को इतना खुल कर हसते होई देखा थैंक यू दुरुव तुम्हारी वज़र से आज मैंने पहली बार रोहन को इतना खुल कर हसते होई देखा और मुझे भी तुमने बड़ा हसाया रिया ने दुरुव से कहा जिस पर दुरुव ने एक बड़ी सी स्माइल दी और कहा वेलकाम रिया फिर रिया ने रोहन से कहा रोहन तुम ऐसे ही हमेशा खुल कर हसा करो ना ऐसे हसते हो तो कितने अच्छे लगते हो रोहन रिया की इस बात पर कुछ रियाक्ट करता तभी अचानक से एक लाल रंग की कार उनके सामने आ गई और उनका रास्ता ब्लॉक कर दिया ये देखकर रोहन ने अपनी कार के ब्रेक लगा दिये तभी उस लाल कार से तीन लाल रंग का सूट पहने आदली बाहर निकले वो तीनों रोहन के पास आए जिसे देखकर रोहन फॉरण अलर्ट हो गया और अपनी जेब से गन निकाल कर उन तीनों पर तान दी यदि मिस्रिया को हाथ भी लगाया तो अंजाम बहुत बुरा होगा रोहन ने तीनों को धमकाया तभी उन तीनों में से एक शक्स आगे आया और बोला अमें मिस्रिया से कोई लेना देना नहीं है हम आपके लिए यहां आए है ये सुनते ही रोहन हैरान रह गया आखिर कौन है ये लोग और क्या चाहते हैं रोहन से जानने के लिए सुनिए सीक्रिट मिलेनियर का अगला एपिसोड सिर्फ पॉकेट एफेम पर रोहन दुरुव और रिया को लेकर डिनर करने जा रहा था तभी रास्ते में लाल सूट पहने तीन आदमियों ने उन्हें रोक लिया था ये देखकर रोहन ने उन पर गन तान दी और कहा रिया से दूर रहने के लिए लेकिन रोहन को शौक तब लगा जब उन लोगों ने बताया कि वो रिया के लिए नहीं बलकि रोहन के लिए आये है मेरे लिए? लेकिन मुझ से तुम लोगों को क्या काम है? रोहन ने कन्फ्यूज होकर पूछा हमारे बॉस आपसे मिलना चाहते हैं लाल सूट पहना पहला शक्स बोला कौन बॉस? रोहन ने पूछा वही जिनका कॉल अभी कुछ समय पहले आपके पास आया था लाल सूट वाला शक्स बोला तभी रोहन को हो अन्नोन कॉलर याद आया जो उससे जाकिर के कातिल का नाम बताने की बात कह रहा था अच्छा तो जिन्होंने मुझे कॉल किया था वो आपके बॉस हैं रोहन बोला इस पर लाल सूट वाले शक्स ने हां में अपनी गर्दन हिला दी फिर रोहन ने अपनी गर नीचे रख ली और कहा मैंने उनसे कहा था कि मैं इस बारे में सोच कर बताऊंगा तभी लाल सूट पहना दूसरा शक्स अकड़ कर बोला लेकिन हमारे बॉस को ज्यादा इंतजार करना पसंद नहीं तो ये उनकी प्रॉब्लम है मेरी नहीं रोहन ने बेबाके से जवाब दिया तेरी इतनी हिमबत हमारे बॉस को इग्नोर करता है उस दूसरे शक्स ने धमकाते हुए कहा यदि तुम ऐसे ही धमकी दोगे तो मुझे उनसे मिलने के बारे में सोचने में और भी ज्यादा टाइम लगेगा रोहन सक्त लहसे में बोला ज्यादा टाइम लगाओगे तो हम तुम्हें उठा कर ले जाएंगे लाल सूट पहने तीसरे शक्स ने गुस्से में रोहन को धमकाया अच्छा यदि ऐसा है तो आ जाओ मैदान में और ले जाओ मुझे इतना खहके रोहन कार से बाहर निकल गया रोहन का ये अंदास देखकर कार में बैठा ध्रोव एक्साइटेड हो गया वाओ अब आएगा मज़ा ध्रोव खुश हो कर बोला महौल गर्म देखकर लाल सूट पहना पहला शक्स बीच में आया और रोहन और अपने दोनों साथियों को शान्त कराते हुए बोला देखो लडाई की कोई जरूरत नहीं है हम शान्ती से बात करके भी ये मामला सुलजा सकते हैं लेकिन ये शान्ती की भाशा समझता कहा है दूसरा शक्स बोला आँ इसे दो कान के नीचे लगाएंगे तो अपने आप बॉस से मिलने आ जाएगा तीसरे शक्स ने भी बहती गंगा में हाथ धोते हुए रोहन को धंकाया अरे क्या कह रहे हो तुम लोग शान्त हो जाओ पहले शक्स ने अपने दोनों साथियों को समझाया अरे अंकल क्यों बार बार अहिंसा के पुजारी बन रहे हो हो ने दोना एक्षन तब ही तो मजाएगा दुरूव बीच में बोला फिर रोहन ने उसे धंका रहे दोनों आदमियों से बोला अभी भी वक्त है मान लो अपने साथिय की बात वरना वरना क्या कर लेगा तू रोहन की धंके सुनकर दूसरा शक्स दहाडा फिर वो गुस्से में रोहन को मारने दोडा तीसरे शक्स ने भी उसे जॉइन कर लिया लेकिन महस दो सेकंड में ही रोहन ने दोनों को पंच मार कर धूल चटा दी रोहन ने दोनों को सिर्फ एक-एक पंच ही मारा था और वो जमीन पर ऐसे दर्द से चिला रहे थे जैसे किसे ने उनकी एक घंटे तक जबरदस्त पिटाई की हो आगया स्वाद, मैंने तो पहले ही कहा था कि शांत हो जाओ जब तुम दोनों रोहन के बारे में जानते नहीं तो क्यों बीच में कुद कर सूपरमैन बन रहे थे मैंने सुना है ये रोहन सूपरमैन का भी बाप है लाल सूथ पहने पहले शक्स ने अपने दोनों साथियों को फटकारा फिर उसने रोहन से प्यार से कहा रोहन सर आप आराम से सोच लीजिए आपकी जब मर्जी हो तब मिलने आना लेकिन हो सके तो प्लीज एक बार जरूर आना हमारे बॉस आपसे मिलने को बड़े बेताब है इतना कहके उस शक्स ने अपने दोनों साथियों को जैसे तैसे उठा कर कार में पटका और वो वहाँ से चला गया इधर रोहन की पावर देखकर गाड़ी में बैठे द्रूव की आँखें फटी की फटी रह गई वाओ पार्टनर क्या पंच मारा तुमने उन दोनों को सिर्फ एक पंच ने ही उनका काम तमाम कर दिया द्रूव एक्साइटेड होकर बोला अरे ये तो रोहन की पावर का सिर्फ ट्रेलर था अभी असली पिक्चर तुमने देखी कहा है कार की पिछली सीट पर बैठी रिया बोली ये सुनकर द्रूव अपनी सीट से उचल पड़ा क्या बात कर रहे हो मतलब रोहन में इससे भी ज़्यादा पावर है द्रूव आउट उफ कंट्रोल होकर बोला इस पर रिया ने हसते हुए हां मैं अपना सर हिला दिया रोहन अपनी इतनी तारीफ सुनकर आउक्वर्ड फील करने लगा वो फॉरण गाड़ी में बैठा और उसने काल स्टार्ट करते हुए कहा यदि बातों से पेट भर गया हो तो डिनर कैंसल करके घर चलें? नहीं! रिया और द्रूव दोनों एक साथ चिल लाए फिर वो एक दूसरे का मुण देखकर जोर-जोर से हसने लगे काश वो सडू मयंक नहीं तुम मेरे भाई होते तो कितना मज़ा आता रिया द्रूव की ओर प्यार से देखते हुए बोली लेकिन मुझे आप जैसी खुबसूरत लड़की का भाई नहीं बनना द्रूव स्टाइल मार कर बोला भाई नहीं बनना तो क्या बनोगे? बॉइफरिंड? हाँ छोट उस्ताग? इतना कहकर रिया ने प्यार से द्रूव के सर के बाल बिखेर दिये नहीं, अगर मैं बॉइफरिंड बन जाओंगा, तो फिर रोहन का क्या होगा? द्रूव अपने बाल सवारते हुए बोला ये सुनते ही रिया और रोहन दोनों एकदम से चुप हो गए और ओक्वर्ड फील करने लगे तो डिनर करने कहां चले? रोहन ने टॉपिक चेंज करते हुए कहा इस पर रिया सोचने लगी तबी द्रूव बीच में बोला मुझे एक अच्छी जगा पता है ये सुनकर रोहन रिया की और देखने लगा इस पर रिया ने हां में अपनी गर्दन हिलाते हुए कह दिया कि ठीक है, वहीं चलते हैं फिर द्रूव रोहन और रिया फन डोर नाम के एक रेस्टोरेंट में गए ये मेंली बच्चों के लिए डिजाइन किया गया एक रेस्टोरेंट था जो दिखने में बेहत कलरफुल था यहां कार्टोन केरेक्टर्स के बड़े-बड़े स्टैच्यू थे और कुछ लोग फेमस कार्टोन केरेक्टर्स की ड्रेस पहन कर बच्चों का मनुरंजन भी करते थे तो हम यहां खा न खाएंगे रोहन ने आश्चरिय से पूछा क्यों? इस जगह में क्या खराबी है? द्रूव ने पूछा कोई खराबी नहीं है रिया बोली और रेस्टोरेंट में घूमते हुए मस्ती करने लगी वहाँ एक बच्चों की स्लाइड भी थी जिस पर रिया को फिसल कर बड़ा मजा रहा था ये तो मुझसे भी ज्यादा बच्ची निकली द्रूव बच्चों के तरह इंजॉय कर रहे ही रिया को देख कर रोहन से बोला इस पर रोहन कुछ नहीं बोला और बस रिया की हरकतों को देख कर मन ही मन मुस्कुराता रहा कुछ देर मस्ती करने के बाद सभी ने खाना ओडर किया रोहन ने अपना प्रॉमेस निभाते हुए द्रोफ को आइसक्रीम भी खिलाई तभी रिया बोली और मेरी आइसक्रीम? मुझे भी खानी है इस पर रोहन ने रिया के लिए भी आइसक्रीम मंगवा दी जिसे देख कर रिया खुश हो गई और बच्चों की तरह बड़े चाओ के साथ आइसक्रीम खाने लगी रोहन तुम नहीं खाओगे? रिया ने अपनी आइसक्रीम रोहन की ओर बढ़ाते हुए पूछा नहीं रोहन ने नामे अपना सर हिला दिया अरी पाटनर एक बार खा कर तो देखो मज़ा नहीं आए तो पैसे वापस ध्रुव ने जोर देते हुए कहा और अपनी आइसक्रीम भी रोहन की ओर बढ़ा दी रिया और ध्रुव के बार-बार कहने पर रोहन ने आखिर एक एक करके दोनों की आइसक्रीम टेस्ट कर ली तो कौन सी जाद अच्छी लगी? मेरी वनिला या ध्रुव की चॉकलेट? रिया ने पूछा ध्रुव भी रोहन के रियाक्शन का इंतजार करने लगा तभी रोहन कुछ दे रुक कर बोला दोनों ही बक्वास थी ये सुनकर रिया और ध्रुव हैरान होकर एक दूसरे का मुह ताकने लगे वो दोनों रोहन से कुछ कहते तभी रोहन ने वेटर को बुलाया और कहा मिरे लिए एक बटसकॉच ले आना ये सुनकर रिया और ध्रुव दंग रह गए ओ, तो तुम्हें बटसकॉच पसंद है रिया बोली पहले बोलना था ना पातनर हम तुम्हारे लिए वही मंगवा लेते ध्रुव बोला एक्चली दादा जी बच्पन में मुझे अक्सर जोहु चौपाटी पर बटसकॉच खिलाया करते थे रोहन पुरानी यादों में खोकर बोला तुम बड़े लख्की हो जो तुम्हें बच्पन में दादा जी आईस्क्रीम खिलाने लिजाते थे यहां मेरे दादा जी तो छोड़ो मॉम डैट के पास भी मेरे लिए टाइम नहीं है ध्रुव उदास होकर बोला ये देखकर रिया को ध्रुव के लिए बुरा लगा टोंट वरी रोहन और मैं है न जब भी तुम्हारा मन होगा हम तुम्हें आईस्क्रीम खिलाएंगे इतना कहकर रिया ने द्रुव को गले लगा लिया ये सुनकर द्रुव को काफी अच्छा महसूस हुआ फिर कुछ तेर सोचने के बाद वो बोला काश तुम दोनों मेरे माम डैर होते तो कितना मज़ा आता न ये सुनकर रिया और रोहन एक बार फिर आउक्वर्ड फिल करने लगे और चुप रहे तभी रोहन बोला जल्दी जल्दी अपनी आईस्क्रीम खतम कर लो फिर तुम्हें घर भी छोड़ना है अभी से लेकिन अभी अभी तो मुझे तुम दोनों के साथ और भी अच्छा लगने लगा था दुरुव ने उदास होकर कहा तभी रिया बोली कोई बात नहीं हम बाद में फिर कभी कहीं साथ में घुमने चलेंगे पिंकी प्रॉमिस दुरुव अपनी पिंकी फिंगर को आगे बढ़ाते हुए बोला हम पिंकी प्रॉमिस रिया ने अपनी पिंकी फिंगर दुरुव से मिलाते हुए वादा किया तभी रोहन, रिया और दुरुव गाड़ी में बैठे और वहां से निकल पड़े इस बार रोहन कार चला रहा था और रिया उसके बगल में बैठी थी वहीं द्रुव रिया की गोद में बैठा था और काफी खुश लग रहा था वैसे पार्टनर, तुम मुझे ट्रेनिंग कब दोगे? द्रुव रोहन से बोला, शायद कुछ समय बाद रोहन ने जवाब दिया, ये सुनकर द्रुव उदास हो गया क्या पार्टनर, कब से मुझे टाल रहे हो? इस पर रिया बोली, कैसी ट्रेनिंग? जवाब मैं द्रुव बोला, अरे रोहन मुझे कुछ फाइडिंग स्किल्स सिखाने वाला था ताकि मैं अपनी क्रश निकिता को इंप्रेस कर सकूँ और स्कूल मैं मुझे तंग करने वाले बच्चे को सबक सिखा सकूँ इस पर रिया बोली, वैसे रोहन मुझे भी ट्रेनिंग दे रहा है जब मैं पूरी तरह ट्रेन्ड हो जाऊंगी, तो मैं तुम्हें भी ट्रेनिंग दे दूंगी ओ, तो वो तुम हो जिसे रोहन ट्रेनिंग देने में इतना बिजी है वैसे सॉरी, बट मैं रोहन से ही ट्रेनिंग लोंगा तुम्हें आज कैफे में इनका स्टाइल देखना चाहिए था एक गुंडा तो इन्हें देखते ही ऐसा डरा कि उल्टे पैर भाग गया इतना कहकर दुरुव रोहन से बोला बताओ ना पाटनर आज कैफे में क्या हुआ था इस पर रोहन ने रिया के और देखते हुए कहा वैसे एक बात है जो रिया को जरूर बतानी चाहिए कौन सी बात रिया ने इंट्रेस्ट लेते हुए पूछा इस पर रोहन बोला दुरुव जिस गुंडे की बात कर रहा है वो और कोई नहीं तुम्हारा एक्स लवर लोकेश था उसका चोटा भाई नील दुरुव को तंग कर रहा था जब मैंने उसे रोका तो उसने अपने बड़े भाई लोकेश को बुला लिया लेकिन मेरा चेहरा देखते ही अब रोहन कुछ आगे कहता तभी दुरुव बीच में बोल पड़ा वो दुम दबाकर भाग गया इतना कहकर दुरुव जोर-जोर से हसने लगा क्या सच में ऐसा हुआ? वो लोकेश ही था? एक नंबर का डर पोक है वो रिया हसते हुए बोली तभी रोहन की गाड़ी आहुजा के बंगले पर आकर रुख गई तुम जाओ, मैं दुरुव को घर छोड़ कर आता हूँ रोहन रिया से बोला इस पर रिया कार से बाहर निकली और दुरुव को गले लगाते हुए बोली गुद नाइट दुरुव तुमसे मिलकर अच्छा लगा गुद नाइट रिया मुझे भी तुम अच्छी लगी दुरुव ने प्यार से जवाब दिया फिर रिया बंगले में चली गई और रोहन दुरुव को लेकर उसके घर के बाहर आ गया आई होब तुम्हारी किंजल मौसी ना आई हो वरना मेरी तो बैंड बच जाएगी रोहन दुरुव को किंजल के बंगले के अंदर ले जाते हुए बोला अरे टेंशन मतलो मुझे पता है कि किंजल मौसी कभी टाइम पर नहीं आती दुरुव अपनी बात आगे कहता तभी उसने देखा कि किंजल गेट पर गुस्से में खड़ी थी आज मैं तो टाइम पर आ गई दुरुव लेकिन तुम नहीं आए किंजल ने दुरुव को घूरते हुए कहा फिर रोहन की और गुस्से से देख कर बोली तुमसे कहा था ना इसे रात होने से पहले घर ले आना अब रोहन कुछ कहता तभी दुरुव बीच में बोला मौसी रोहन की कोई गलती नहीं है वो तो मुझे कैफे से सीधा घर ही ला रहा था लेकिन मैंने ही जित करी कि मुझे फंड ओर जाना है अब मौम डैड या आपके पास तो टाइम होता नहीं है मेरे लिए तो रोहन ले गया तो उसमें क्या गलत हो गया दुरुव की इस बात का किंजल के पास कोई जवाब नहीं था ठीक है तुम जाओ अंदर अपने कमरे में और ब्रश करके जल्दी सो जाना क्या ओफर देगी किंजल रोहन को कैसे बदल जाएगी इस से उसकी जिंदगी और क्या रोहन उसका ओफर एक्सेप्ट करेगा जानने के लिए सुनिए सीक्रेट मिलेनियर का अगला एपिसोड सिर्फ पॉकेट एफेंपर रोहन दुरुफ को छोड़ने उसके घर गया था तभी किंजल बोली मेरी पास तुम्हारे लिए एक ओफर है जो तुम्हारी लाइफ बदल देगा ये सुनकर रोहन एक पल के लिए हैरान हो गया और सोच में पढ़ गया किंजल उसे ऐसा कौन सा ओफर दे रही है क्या ओफर है रोहन ने पूछा मैं नोटिस कर रही हूँ कि पिछले कुछ तिनों से धुरुफ तुमसे कुछ जादा ही घुल मिल गया है तो क्या तुम उसके केर टेकर बनोगे किंजल के इस ओफर ने रोहन को चौका दिया वो डेफिनेटली ये ओफर नहीं लेना चाहता था क्योंकि वो पहले ही रिया को प्रोटेक्ट करने की जॉब में बिजी है उपर से वो नाइट क्लब वाली जॉब अलग है फिर रोहन को अपने मॉम डैट तक भी पहुँचना है वहीं वो बिग बुल तक भी पहुँचना चाहता है और किंजल उसका वो माध्यम बन सकती है इसलिए वो उसे भी नाराज नहीं कर सकता है रोहन इस बारे में सोच ही रहा था कि तभी किंजल बोली क्या हुआ यहीं सोच रहे होना कि यह ओफर तुम्हारी लाइफ कैसे बदलेगा मैं इस नई जॉब के बदले तुम्हें अच्छे खासे पैसे दूँगी उतने जितने तुम सपने में भी नहीं सोच सकते किंजल ने रोहन को पैसो का लालच देना चाहा लेकिन किंजल इस बात से अंजान थी कि रोहन कभी भी कोई काम पैसो के लिए कहां करता है उसके पास तो पैसो की कोई कमी नहीं थी सॉरी मिस किंजल लेकिन अभी मैं कुछ दूसरे कामों में उल्चा हुआ हूँ तो मैं आपका यह ओफर नहीं ले सकता रोहन हिच किचाते हुए बोला इस डर से कि कहीं किंजल बुरा ना मान जाए बट सप्राइजिंगली किंजल रोहन पर नाराज नहीं हुई वेल आखरी फैसला तुम्हारा ही है लेकिन मैं चाहती हूँ कि तुम इस ओफर के बारे में सोचो देखो रोहन दुरुव अभी बच्चा है और उसके मॉम डैट काम में बिजी होने की वज़े से उस पर ज्यादा ध्यान नहीं दे पाते हैं हाँ मैं कोशिश करती हूँ कि उससे अकेलापन महसूस नहूँ लेकिन फिर भी अपने वर्क कमिट्मेंट के चलते दुरुव के साथ ज़ादा टाइम स्पेन नहीं कर पाती हूँ इस पर रोहन बोला हाँ मैं ये सब समझ सकता हूँ दुरुव को एक प्रॉपर केर और किसी के साथ की जरूरत है लेकिन मैं ही क्यूँ आप उसके लिए कोई दूसरा केर टेकर भी तो रख सकती है ये सुनकर किंजल बोली अच्चुली मैंने भी कई केर टेकर ट्राइ किये थे लेकिन दुरुव के साथ किसी की बांडिंग खास जमी नहीं लेकिन जब वो तुम्हारे साथ होता है तो काफी खुश रहता है और मैं उसे बस खुश देखना चाहती हूँ अब रोहन भी किंजल के जजबात समझने लगा था देखिए मुझे ये जानकर अच्छा लगा कि दुरुव मेरे साथ खुश रहता है लेकिन मेरे अपने भी कुछ परसनल गोल्स हैं वो कमिट्मेंट है जिनके चलते में दुरुव के साथ 24 घंटे नहीं रह सकता लेकिन हाँ कभी कभी जब भी मौका मिले तो मैं उसे थोड़ी बहुत कमपनी ज़रूर दे सकता हूँ और इसके लिए आपको मुझे कोई पैसे देने की ज़रूरत नहीं है रोहन की ये बाते सुनकर किंजल बड़ी इंप्रेस हो गई वो समझ गई कि रोहन उस टाइप का शक्स नहीं है जिसे पैसो से खरीदा जा सकता है वैसे तुम काफी इंट्रस्टिंग बंदे हो रोहन मेबी हमें किसी दिन साथ में लंच या डिनर करके बाते करनी चाहिए मैं तुम्हारे बारे में और भी जानना चाहूंगी किंजल रोहन को ध्यान से अब्जर्व करते हुए बोली सरूर हम किसी दिन बैठ कर बहुत सी बाते करेंगे रोहन एक हलकी सी स्माइल के साथ बोला दरसल वो भी इसी मौके की तलाश में था ताकि वो बातो बातों में किंजल से बिग बुल से जुड़ी जानकारी निकलवा सके ठीक है तो फिर मुझे उस दिन का इंतिजार रहेगा गुड नाइट इतना कहके किंजल अंदर जाने लगी गुड नाइट मिस किंजल रोहन ने जवाब दिया और किंजल को जाता देख कर वो भी वहाँ से चला गया फिर देर रात रोहन आहुजा के बंगले पर आया कमिले या शक हो तब तब मयंग पर नजर गड़ाय रखो हो सके तो उसका फोन भी हैक करने की कोशिश करो ताकि वो किस से क्या बात कर रहा है हम सुन सके रोहन की ये बात सुनकर चेतन ने हामे अपनी गर्दन हिला दी अगली सुभ़ रोहन रिया को गार्डन में ट्रेनिंग दे रहा था मायरा से फाइट का मुकाबला करने में अब कुछ ही दिन बचे थे ऐसे में रिया जी तोड मेहनत कर रही थी उसमें पहले से काफी इंप्रूव्मेंट भी हुआ था तब ही रोहन ने रिया के ट्रेनिंग और हार्ड करने के लिए अपनी पावर थोड़ी सी बढ़ा दी ताकि वो रिया को और पुश कर सके इससे रिया की पर्फॉर्मेंस डाउन होने लगी लेकिन वो फिर भी अपनी पूरी कोशिश कर रही थी उधर दूर खड़ी मायरा रिया को स्ट्रगल करता देखकर मन ही मन हस रही थी देखो कितनी महनत कर रही है मुझे हराने के लिए लेकिन मेरी प्यारी बहना तुम बस अपना और रोहन का टाइम ही बरबाद कर रही हो मेरी आगे तुम एक मिनट भी नहीं टिक पाओगी इसलिए बहतर यही होगा कि अभी से हार मान लो मायरा की ये ताने सुनकर रिया को बड़ा गुसा आया फिर पता नहीं कैसे उसमें अचानक से एक पावर की लहर दोड़ पड़ी और वो पहले के मुकाबले डबल एनरजी के साथ रोहन पर अटैक करने लगी रिया का ये जोश देखकर जहां रोहन इंप्रेस हो गया तो वही मायरा का मुह उतर गया रिया ने बिना कोई शब्द कहे मायरा की बोलती बंद कर दी रिया को अच्छा परफॉर्म करता देखकर मायरा अपने कमरे में चली गई और अखेली ही ट्रेन करने लगी वो रिया को लेकर कोई रिस्क नहीं लेना चाहती थी क्योंकि यदि रिया ने रोहन के सामने उसे धूल चटा दी तो उसकी इज़त का फालुदा हो जाएगा और वो जो अब रोहन को मन ही मन चाहकर उसके साथ घर बसाने का सपना देख रही थी, वो घर भी बसने से पहले ही चकना चूर हो जाएगा कुछ तेर बाद रिया, रोहन और हितेश आहुजा कॉर्पोरेशन के लिए निकल गए चेतन कल के तरह मयंक पर नजर रखने के लिए उनके साथ नहीं गया, उनकी गाड़ी आहुजा कॉर्पोरेशन तक पहुँचे ही थी कि तब ही, रोहन के मुबाइल पर एक मैसेज आया लगता है, जाकर को किस ने मारा ये जानने में तुम्हें इंट्रेस्ट नहीं है बेरा ओफर सिर्फ आज रात तक ही वैलिड है आ सकते हो तो आ जाओ ये पढ़कर, रोहन समझ गया कि ये उसी एंजान शक्स का मैसेज है जो रोहन से मिलना चाहता है तभी रोहन ने उस मैसेज का रिपलाई करते हुए लिखा अपना नाम और मिलने की जगह बताओ मैं आ जाओंगा कुछ ही सेकंड में सामने से मेसेज आया नाम लंकेश अड्रेस सनराइजिंग होटेल लंकेश? अब ये कौन है? रोहन सोचते हुए बोला फिर उसके दिमाग में ख्याल आया कि इस लंकेश से मिलने से पहले उसे जिगनेश अंकल से मिल लेना चाहिए उन्हें सारी खबर रहती है ऐसे में रोहन ने रिया और हिदेश को अहुजा कॉर्परेशन ड्रॉप कर दिया और वो खुद जिगनेश शाह से मिलने चला गया कुछ समय बाद रोहन जिगनेश के आफिस के अंदर चला गया यहां कुछ देर इंतिसार करने के बाद जिगनेश ने उसे अपने कैबिन में बुला लिया क्या बात है रोहन आज अपने जग्गो अंकल की याद कैसे आ गई काफे दिनों से मिले नहीं कहीं मुझे भूल तो नहीं गए जिगनेश ने रोहन को गले लगाते हुए कहा नहीं जग्गो अंकल भला आपको कोई कैसे भूल सकता है रोहन गले मिलते हुए बोला अब इसे मैं अपनी तारीफ समझू या बेज़ती इतना कहकर जिगनेश जोर जोर से हसने लगा इस पर रोहन भी मुस्करा दिया फिर जिगनेश ने रोहन को सोफे पर बैठने का इशारा किया और खुद भी सामने रखी चेर पर बैठ गया बोलो कैसे आना हुआ जिगनेश ने पूछा एक्चली मुझे बार बार एक शक्स के कॉल्स और मेसेज़िस आ रहे है वो डायरेक्टली मुझे पठान का कातल पुकार रहा है और ये दावा भी कर रहा है कि उसे पता है कि जाकर को किसने मारा रोहन की ये बात सुनकर जिगनेश भी थोड़ा सीरियस हो गया और बोला कौन है वो शक्स इस पर रोहन बोला लंकेश करके कोई है ये नाम सुनते ही जिगनेश चौक गया लंकेश लेकिन वो तुम से क्यों मिलना चाहता है और उसका पठान, जाकर इन सब से क्या लेना देना है जिगनेश कनफ्यूज होकर सोचने लगा वैसे ये लंकेश है कौन क्या आप उसे जानते हैं रोहन ने जिग्यासा लेते हुए पूछा इस पर जिगनेश बोला लंकेश सिंगापूर का राइजिंग डॉन है वैसे तो वो हमेशा लोग की रहना पसंद करता है लेकिन पिछले कुछ समय से वो थोड़ा एक्टिव हो गया है शायद उसे उपर उठना है और बड़ा और ताकतवर बनना है लेकिन फिर भी एक बात समझ में नहीं आई कि वो तुम से क्यों मिलना चाहता है ये सुनकर रोहन कुछ सोचने लगा और फिर बोला तो क्या मुझे उससे मिलना चाहिए इस पर जिगनेश ने कुछ सोचा और कहा हाँ, मिलने में कोई हर्ज नहीं है लेकिन थोड़ा सावधान रहना उसे सब कुछ मत बताना जो भी करो, बस सोच समझ कर करना जल्दबाजी में कोई फैसला मत लेना इस पर रोहन ने हा में अपनी गर्दन हिला दी फिर जिगनेश ने पूछा और नाइट क्लब में तुम्हारी जॉब कैसी चल रही है कोई दिक्कत तो नहीं आ रही नहीं जग्गो अंकल, सब बढ़िया चल रहा है रोहन बोला गुड और तुम्हारा बिक्बुल तक पहुँचने का काम कैसा चल रहा है किंजल कपूर के साथ कुछ बात आगे बढ़ी जिगनेश ने इंटरस्ट लेते हुए पूछा इस पर रोहन बोला शुरुवात्नम इस किंजल के साथ दिक्कते जरूर आई लेकिन अब सब कुछ स्मूदली चल रहा है उनसे मेरे रिष्टे बहतर हो रहे है मुझे उमीद है कि जल्द मैं उनसे बिक्बुल से जुड़ी कोई न कोई काम की जानकारी जरूर निकाल लूँगा ये सुनकर जिगनेश बोला जो भी करना है जल्दी करना क्योंकि पठान बिक्बुल के वफादार नौकर का बेटा था उसके घर का एक खास सदस्य था तो वो जादा दिनों तक चुप नहीं बैठेगा इस पर रोहन ने हा में अपनी गर्दन हिला दी और जिगनेश को अलविदा कहके वो वहाँ से अहुजा कॉर्पोरेशन लौट आया अब रोहन के दिमाग में लंकेश और जाकर ये दो चीज़ें चल रही थी पहले वो रात में लंकेश से मिलने जाने वाला था लेकिन उससे रहा नहीं गया इसलिए वो अहुजा कॉर्पोरेशन से फिर से निकल कर सन्राइजिंग होटेल जा पहुँचा ये कोई बहुत बड़ा या आलिशान होटल नहीं था बस एक मीडियम लेवल का ठीक ठाक होटल था हालां कि ये होटल हमेशा लोगों से खचा-खच भरा रहता था इसकी वज़य थी इस होटल की शांदार सर्विस और बहतरीन खाना जिसके चलते ये सिंगापूर के फेमस होटलों में शुमार था रोहन ने होटल आने से पहले लंकेश को मेसेज कर दिया इसलिए वो जैसे ही होटल में आया उसे पिक करने लाल सूट वाले वही तीन लोग आ गए जिन्होंने कल रात रोहन की कार रोकी थी वेलकम मिस्टर रोहन मुझे पता था आप जरूर आओगे लाल सूट पहना पहला शक्स बोला और वो रोहन से हाथ मिलाने लगा इस पर रोहन ने भी हाथ मिला लिया लेकिन उसने कुछ कहा नहीं फिर वो शक्स रोहन को होटेल के कॉरिडोर से होता हुआ रूफ पर ले गया जहां बैठने की सुविधा के साथ-साथ एक रूफ गार्डन भी था इस गार्डन में एक जूला था जिस पर यलो सूट पहना 35 साल का एक शक्स बैठा था वो दिखने में हैंडसम और फिट था उसने आखो पर संग्लास चड़ा रखे थे ये शक्स सिंगापूर का राइजिंग डॉन लंकेश था वेलकम टु माई होटेल रोहन बैठो बोलो क्या लोगे लंकेश ने रोहन को अपने सामने रखे बीन बैग पर बैठने का इशारा किया लेकिन रोहन बैठा नहीं और वो सीधा पॉइंट पर आकर बोला पहले ये बताओ कि जाकर को किसने मारा उसके बाद ही आगे की बात होंगी ये सुनकर लंकेश हसने लगा और वो जूला जूलते हुए बोला मुझे तुम्हारा ये आटिट्यूट पसंद आया रोहन सीधा काम नो बकवास तुम जानना चाहते हो कि जाकर को किसने मारा इतना कहकर लंकेश जूले से खड़ा हो गया और अपने संग्लासस निकाल कर रोहन के करीब आकर बोला मैंने मैंने जाकर को मारा इतना कहकर लंकेश जूर जूर से राक्ष़सी हसी हसने लगा उधर जाकर के असली قातिल का नाम सुनकर रोहन के पैरोतले जमीन किसक गई तो अब क्या होगा आगे आखिर क्यो लंकेश ने किया जाकिर का कतल और क्या चाहता है वो रोहन से जानने के लिए सुनिए सीक्रेट मिलेनियर का अगला एपिसोड सिर्फ पॉकेट एफेम पर रोहन सिंगापूर के राइजिंग डौन लंकेश से मिलने होटल गया था जहाँ लंकेश ने ये बोल कर उसे हैरान कर दिया कि जाकिर को उसने ही मारा है ये सुनते ही रोहन के पैरों तले जमीन खिसक गई तुमने जाकिर को क्यों मारा? जवाब जानने को बेताब रोहन ने पूछा इस पर लंकेश रूफ गार्डन पर रखे अपने जूले पर बैठ कया और बड़े कैजॉल वे में बोला बस मन किया तो मार दिया क्या? मतलब यूही? बिना किसी वज़ा के? रोहन को अभी भी यकीन नहीं हुआ हाँ, बिना किसी वज़ा के या फिर शायद कहूं कि एक वज़ा थी लंकेश ने कहा और वो वज़ा क्या थी? रोहन ने पूछा तुम, तुम थे वो वज़ा लंकेश रोहन की और उंगली से इशारा करते हुए बोला ये सुनकर रोहन और शौक हो गया मैं? लेकिन मेरी वज़े सा तुमने जाकिर को क्यों मारा? रोहन ने पूछा क्योंकि जाकिर तुम्हारा दुश्मन था और तुम मेरे दोस्त और दोस्त का दुश्मन मेरा दुश्मन तो बस मार दिया? इतना कहकर लंकेश रोहन को देख कर मुस्कुराने लगा वही रोहन अभी भी कन्फ्यूस था और समझ नहीं पा रहा था कि लंकेश के असली इरादे क्या है? लेकिन मैं तो तुम्हारा दोस्त नहीं हूँ रोहन बोला इस पर लंकेश जूले से खड़ा होकर रोहन के पास आया और बोला अभी नहीं हो लेकिन फ्यूचर मैं तो बन सकते हो तो जाकर की मौत मेरी तरफ से तुम दोस्ती का तौफा समझ कर रख लो लेकिन मैंने तो तुम्हें नहीं कहा था कि जाकर को मारो इन फैक्ट मैंने तो कभी उसे मारने के बारे में सोचा भी नहीं था रोहन बोला सोचा तो तुमने पठान को मारने के बारे में भी नहीं था लेकिन फिर भी उसे मारा ना और अब उसकी बॉडी भी पुलिस को मिल गई है अब पुलिस का तो पता नहीं लेकिन बिग बुल आज नहीं तो कल तुम्हारे पास जरूर पहुँच जाएगा लंकेश ने रोहन को वार्निंग देते हुए कहा इस पर रोहन बोला किसने कहा पठान को मैंने मारा दरसल रोहन को जिगनेश की बात याद आ गई कि लंकेश को सब कुछ डीटेल में मत बताना इस पर लंकेश बोला अगर तुमने पठान को नहीं मारा तो किसने मारा मुझे नहीं पता और मुझे पता करना भी नहीं है, क्योंकि मेरा पठान ये जाकर की मौथ से कोई लेना देना नहीं है। रोहन ने खुद को इन सब लफड़ों से दूर रखते हुए लंकेश का रियाक्शन जानना चाहा। Are you sure तुमने पठान को नहीं मारा? लंकेश ने फिर से अपना सवाल दोहराया I am 100% sure रोहन ने जवाब दिया इस पर लंकेश चुप रहा और रोहन को ध्यान से देखते हुए जूट और सच के तराजुमे नापने लगा जैसा कि रोहन को शक था लंकेश भी 100% sure नहीं था कि रोहन ने पठान को मारा है वो तो बस bluff कर रहा था ताकि रोहन के मुँँ से असलियत उगलवा सके अब एक शक रोहन को ये भी हो रहा था कि क्या जाकर को सच में लंकेश नहीं मारा या फिर वो बस रोहन को इंप्रेस करने के लिए जूट बोल रहा था वैसे तुम जाकर और पठान में इतने दिल्चस्पी क्यों ले रहे हो रोहन ने लंकेश से जानना चाहा इस पर लंकेश बोला देखो ये जो सिंगापुर शहर है इस पर फिलहाल बिग बुल का राज है और फिर उसके नीचे और भी कई लोग है पठान और आहुजा भी इन में से एक थे लेकिन दोनों अब नहीं रहे और बिग बुल भी आखिर कब तक अपनी राजगदी समाल पाएगा तो किसी ना किसी को तो से रिप्लेस करना ही होगा ना ये सुनकर रोहन बोला तो तुम सिंगापुर के नंबर वन डॉन बनना चाहते हो इस पर लंकेश हसते हुए बोला कौन नहीं चाहता क्या तुम नहीं चाहते इस पर रोहन ने नाम अपनी गर्दन हिला दी ये देखकर लंकेश बोला देखो रोहन, मैं अब सीधा पॉइंट पर आऊंगा मुझे आज नहीं तो कल सिंगापुर पर राज करना है लेकिन ऐसा जल्दी हो, इसलिए मुझे कुछ पावरफल दोस्तों की जरूरत है मैंने तुम्हें काफी फॉलो किया है तुम्हारे बारे में बहुत कुछ सुना और पता भी किया है मेरे खयाल से तुम्हारे अंदर वो बात है जो सिंगापुर के पूरे माफ्य वर्ड को हिला सकती है और जहां तक मैं समझता हूँ बिग बुल तुम्हारा नंबर वन दुश्मन है और मेरे नंबर वन डॉन बनने में भी यही बिग बुल रास्ते का काटा बन रहा है तो यदि हम दोनों हाथ मिला लें तो सिंगापुर हमारा हो जाएगा बोलो, क्या बोलते हो, बनोगे मेरे पार्टनर अब रोहन को सारा माजरा समझ में आ गया लंकेश नंबर वन पुजिशन हासल करने के लिए रोहन की मदद लेना चाहता है उन दोनों का कॉमन एनिमी बिग बुल है और वो इसका फाइदा उठाना चाहता है लंकेश का ओफर तो अच्छा है लेकिन रोहन लंकेश के बारे में कुछ नहीं जानता था जैसे लंकेश कितना भरोसे के लायक है इसका उसे एक परसेंट भी अंदाजा नहीं था इसलिए उसने इन सबी पहलों पर विज़ार किया और लंकेश को ना ही हाँ बोला और ना ही ना बोला बलकि कहा मैं तुम्हारे उफर के बारे में सोचूंगा फिलहाल मुझे कुछ जरूरी काम है तो जाना होगा इतना कहके रोहन वहाँ से जाने लगा उधर लंकेश को यकीन नहीं हुआ कि रोहन ने उसे फिर बीच में लटका दिया हाला कि वो समझ चुका था कि रोहन को डरा धमका कर या बहला फुसला कर अपनी टीम में शामिल नहीं किया जा सकता इसलिए उसने भी रोहन के साथ जिगनेश ने अपना प्लैन बताया जिस पर रोहन ने अगरी किया और कॉल कट कर दिया फिर रोहन आउजा कॉर्पोरेशन लॉट आया जहाँ उसे चेतन मिला जिसने रोहन को बताया कि उसने एक हैकर की मदद से मयंक का फोन हैक कर लिया था मयंग फोन पर उस लंबे बालो वाले शक्स से अक्सर बात करता रहता है जिसे हमने उस दिन पठान के क्लब में भी देखा था उस शक्स का नाम अन्ना है अलाकि उस अन्ना की अभी कोई खास जानकारी नहीं निकल पाई लेकिन वो अन्ना उस मयंग से बोल रहा था तो वहीं उसकी curiosity और डबल हो गई कि उस अन्ना का बॉस कौन है फिलहाल रोहन ने चीतन को मयंग पर नजरे गड़ाए रखने को कहा और फिर रिया से मिलने उसके कैबिन में चला गया कैसा चल रहा है काम रोहन रिया के कैबिन में दाखिल होते हुए बोला सब बढ़िया चल रहा है बस चीजों को प्रॉपर अरेंज करने में थोड़ा टाइम लग रहा है लेकिन आम हंडूट परसेंट शूर आहुजा कॉर्पोरेशन फिर से ग्रो करेगा काम में बिजी रिया ने फुल कॉन्फिडेंस से कहा इस पर रोहन रिया के पास आकर बैट कया और बोला गुड वैसे मेरे पास एक और अच्छी खबर है जिसे सुनकर तुम और भी रिलाक्स होकर अपने काम पर फोकस कर पाओगी गुड नियूज हाँ सुनाओ सुनाओ रिया ने खुश होकर एक्साइटमेंट के साथ कहा इस पर रोहन बोला चेतन पिछले कुछ दिनों से मयंक को फॉलो कर रहा था और उसे पता चला है कि मयंक ने तुम्हें मारने का प्लैन कुछ दिनों के लिए होल्ड पर रख दिया है तुम रोज रोज उस बात का टेंशन मत लेना और अपने काम पर ध्यान देना रोहन की ये बात सुनकर रिया ने चैन की सांस ली और बोली थैंक गॉड कम से कम उस मयंक को और उसकी चाल बाजी से कुछ दिनों का आराम तो मिला पस अब ये मायरा से पीछा छुड़ा ले तो फिर गंगा नहाए इस पर रोहन को हलकी सी हसी आ गई वैसे तुम मायरा से मुकाबला करने को रेडी हो रोहन ने कंसर्न दिखाते हुए पूछा हाँ लगता तो है रिया ने जवाब दिया फिर रिया कुछ सोच कर बोली अच्छा सुनो क्या तुम आज अपनी नाइट शिफ्ट से आफ ले सकते हो ऐसा क्यों रोहन ने जानना चाहा कि आखिर रिया के दिमाग में क्या चल रहा है जवाब में रिया बोली मैं सोच रही थी कि तुम आज रात भर मुझे ट्रेनिंग दे दे और कल सुबह ही मैं मायरा से मुकाबला कर लेती तू उस जंजट से भी पीछा छूटता और मैं दूसरे कामों पर फोकस कर पाती रिया की ये बात सुनकर रोहन बोला ठीक है मैं बात करता हूँ यदि मुझे आज छुट्टी मिल जाती है तो हम जम कर ट्रेनिंग करेंगे ये सुनकर रिया के चेहरे पर खुशी की लहर दोड़ पड़ी थेंक यू रोहन आजकल तु मेरी हर बात कितनी असानी से मानने लगे हो ना इतना कहकर रिया ने रोहन को गले लगा लिया जिस पर रोहन अगेन आउक्वर्ड फील करने के सिवाए कुछ नहीं कर सका कुछ समय बाद रोहन ने अलफा लाइफ नाइट क्लब में कॉल करके चुट्टी की बात कर ली और उसे चुट्टी मिल भी गई ये सुनकर रिया और भी खुश हुई और अहुजा कॉर्पोरेशन में अपना काम निपटा कर रोहन के साथ घर वापस आ गई रात में रोहन और रिया ने ट्रेनिंग शुरू कर दी मायरा को इस बात का कोई अंदाजा नहीं था कि रिया आज पूरी रात ट्रेनिंग करने वाली है उसे तो ये भी नहीं पता था कि रिया कल ही उसके साथ फाइटिंग का मुकाबला करने वाली है जबकि ये मुकाबला परसो होने वाला था ऐसे में कल सुबह माईरा को एक बड़ा सर्प्राइज मिलने वाला था लेकिन सवाल ये भी है कि क्या रिया खुद को माईरा के लेवल तक ट्रेन कर पाईगी इधर रोहन ने रिया को ट्रेनिंग देना शुरू की इस बार रोहन ने अपनी पावर को और बढ़ाते हुए रिया से फाइट की और उसने रिया को भी अपनी पावर बढ़ाने के लिए पुश्च किया इसके साथ ही रोहन ने रिया को लड़ाई के कुछ खास दाव पेज भी सिखाए साथ ही फाइट को लेकर थोड़ा ग्यान भी दिया देखो रिया, दुश्मन भले ही तुमसे लाग गुना ताकतवर हो लेकिन यदि तुमने अपने दिमाग को पावरफुल बना लिया तो उसे हरा सकती हो हर ताकतवर शक्स की एक कमजोरी होती है अगर वो फिजिकली स्ट्रॉंग है तो तुम मेंटली स्ट्रॉंग बनो उसके दिमाग में घुच जाओ और मौका देखकर हमला करो सामने वाला चाहे तुम पर सौ हमले करे लेकिन तुम सिर्फ एक हमला ऐसा करो कि वो तुमारे सामने घुटने टेकने को मजबूर हो जाए रोहन को हमेशा घ्यान चंद कहके चिढ़ाने वाली रिया आज रोहन के इसी घ्यान को घुट्टी की तरह घोट कर अपने दिमाग में डाले जा रही थी उसे कल मायरा से हर हाल में जीतना जो था अगली सुबह आओजा के बंगले पर गार्डन एरिया में हलचल अभी भी तेज थी रोहन अभी भी रिया को ट्रेनिंग दे रहा था दोनों को राच से सुबह हो गई थी इस बार रिया की स्पीड काफी तेज हो गई थी उसके फाइटिंग मूव्ज भी पहले से ज्यादा शार्प हो गए थे उसमें सेल्फ डिफेंस का सिक्स सेंस डिवलप होने लगा था वो रोहन के दस मैं से पाच हमलों से खुद को बचा पा रही थी हाला कि रोहन अभी भी अपनी पावर का 100% यूज नहीं कर रहा था तभी ये शोर शराबा सुनकर माईरा बाहर आ गई क्या बात है बहना आज तो काफी सुभा से ट्रेनिंग शुरू कर दी वैसे इसका भी कोई फाइदा नहीं तुम मुझसे कल पिटने ही वाली हो ये सुनकर रिया ने रोहन से फाइट करना रोक दिया और माईरा के पास आकर बोली कल तक भी क्यों इंतजार कर रही हो दम है तो आओ आज ही मुझे पीट कर बताओ रिया का ये confidence देखकर माईरा के होश उड़ गए उसे समझ में नहीं आया कि fighting competition के एक दिन पहले ही रिया उससे क्यों लड़ना चाहती है हालां कि माईरा ने भी सोचा कि कल करे सो आज कर और आज करे सो अब वो भी रोहन के सामने रिया को पीटने को बेताब थी ठीक है तो फिर यदि तुम आज ही अपनी हड़िया तोड़वाना चाहती हो तो यही होगा इतना कहकर माईरा भी मैदान में कूद गई अब रिया और माईरा दोनों एक दूसरे के आमने सामने खड़े थे दोनों जंगली बिल्लियों की तरह एक दूसरे को गुस्से से घोरे जा रहे थे तभी रोहन दोनों के बीच में रेफरी बन कर आया और बोला मेरे तीन गिनने पर फाइट शुरू कर देना एक दो तीन यह सुनते ही रिया और मायरा दोनों एक दूसरे पर लपक पड़े तो अब क्या होगा आगे रिया और मायरा मैंसे किसकी होगे जीत कौन होगा इस कैट फाइट का विनर जानने के लिए सुनिए सीक्रिट मिलेनियर का अगला एपिसोड सिर्फ पॉकेट एफेम पर रिया और मायरा के बीच आज फाइटिंग का मुकाबला था रिया मायरा से लड़ने के लिए पिछले एक हफ़ते से रोहन से ट्रेनिंग ले रही थी वही मायरा पहले ही अपनी शानदार फाइटिंग स्किल्स दिखा कर सबको हैरान कर चुकी थी ऐसे में रिया का उसके आगे टिक पाना काफी मुश्किल था रोहन के इशारा करते ही रिया और मायरा एक दूसरे पर लपक पड़े मायरा ने न आओ देखा न ताओ और बिना कोई रहम दिखा कर रिया पर पंच और किक की बरसात कर दी उधर रिया मायरा के इन हमलों से बचने की पूरी कोशिश कर रही थी कभी वो साइड हो जाती, कभी नीचे जुग जाती तो कभी उपर हवा में उचल जाती इसके अलावा वो अपने पैरों और हाथों का स्तमाल करके मायरा के पंच और किक को ब्लॉक भी कर रही थी कुछ मिनिट तक ऐसा ही चलता रहा बस तुम्हें खुद को बचाना ही आता है हमला कब करोगी? मैं बोर हो रही हूँ रिया से फाइट करते करते मायरा बोली मायरा ने ये बोला ही था कि तभी रिया ने मायरा के पैरों पर अचानक से अटाक कर दिया इससे मायरा का बैलेंस बिगड़ा और वो गिरते गिरते बची लो मार दिया अब खुश? रिया ने ताना कस्ते हुए कहा और फिर मायरा पर अपने किक और पंच की बरसात कर दी हालांकि माईरा इन सबी हमलों से आसानी से बच रही थी रिया समझ गई कि ऐसे बात नहीं बनेगी उसे कुछ और करना होगा तभी रिया माईरा से बोली Guess what? मैकल रोहन के साथ डिनर पर गई थी बड़ा मुझा आया ये सुनते ही माईरा को गुस्सा आने लगा और फिर वो रिया पर और भी आकरामक होकर हमला करने लगी ये देखकर रिया हलका सा मुस्कुराई और माईरा से बराबरी का मुकाबला करने की कोशिश करते हुए बोली और पता है डिनर पर रोहन ने क्या किया? उसने मुझे अपने हाथों से खाना खिलाया रिया की तरकीब काम कर रही थी मायरा का गुस्सा अब आउट अफ कंट्रोल होते जा रहा था वो गुस्से में अपने मूव्स पर कंट्रोल नहीं रख पा रही थी उसके मूव्ज पहले से ज्यादा आक्रामक जरूर हो गए थे लेकिन रोहन और रिया से जलन की भावना के चलते वो फाइट पर और ठीक से फोकस नहीं कर पा रही थी बस रिया इसी बात का फाइदा उठाना चाहती थी फिर उसने मायरा को और भढ़काते हुए कहा और तो और रोहन ने मुझे प्यार से गले भी लगाया था रिया के मूँ से ये सेंटेंस सुनते ही मायरा के सब्र का बांध तूट गया उसने रिया को गुस्से से उठा कर पटक दिया फिर रिया पर एक के बाद एक हमला करने लगी इस बार रिया मायरा के वार से नहीं बचपा रही थी तभी रिया बोली तुम चाहे कितनी भी कोशिश कर लो मायरा रोहन तुम्हारा नहीं होगा देखो, अभी भी कैसे उसकी निगाहे तुम पर नहीं मुझ पर टिकी हुई है रिया की ये बात सुनकर मायरा ने पलटकर रोहन को देखा बस रिया को इसी मौके की तलाश थी मायरा का ध्यान भटकते ही उसने जमीन पर लेटे हुए ही अपने पैरों से मायरा को एक जोड़दार किक मारी इससे मायरा दूर जा गिरी फिर रिया फोरण खड़ी हुई और मायरा के उपर जम्प करते हुए उस पर मुक्कों की बरसात करने लगी इस बीच वहाँ चेतन, हितेश और मयंक भी आ गए वो तीनों भी रिया और मायरा की फाइट को ध्यान से देखने लगे रिया जिस तरह से मायरा को पीट रही थी वो देखकर मयंक को अच्छा नहीं लगा वो उसे बचाने के लिए बीच में आने लगा लेकिन तभी रोहन ने उसे रोक दिया और रिया मायरा के फाइटिंग मुकाबले की बात बताई उधर रिया अभी भी मायरा पर भारी पड़ रही थी मायरा ने रिया पर फिर से पलटवार करने की कोशिश भी की लेकिन रिया के अंदर तो जैसे जीत का भूच सवार हो गया था वो हार मानने को तयार ही नहीं थी फिर एक पल ऐसा आया जब मायरा रिया के किक से ऐसी जमीन पर गिरी कि कुछ मिनट के लिए बेहोश हो गई तभी रोहन ने बीच में आकर फाइट रोग दी और रिया को विजेता घोशित कर दिया मयंक बेहोश हो गई अपनी बहन मायरा के पास दोड़ता हुआ आया मायरा, मायरा तुम ठीक तो हो ना तभी रोहन भी वहाँ आया और उसने मायरा के ऊपर पानी के कुछ छीटे डाले इससे मायरा होश में आ गई ये सिर्फ कुछ सेकेंड का ब्लैक आउट ही था मायरा पूरी तरह से ठीक थी हाला कि फाइट की वजह से उसकी बॉड़ी की सारी एनरजी चली गई थी ऐसे में मयंक ने मायरा को गोध मौठा लिया और वो रिया और रोहन को घूरता हुआ अंदर चला गया क्या बात है मिस रिया, आपने तो कमाल ही कर दिया दूर खड़ा हितेश रिया की फाइटिंग स्किल्स से इंप्रेस होकर बोला अगर आप ऐसे ही अपने स्किल्स इंप्रूफ करती रही तो जल्द हमारी जॉब चली जाएगी फिर आपको किसी बॉड़ी गार्ड की ज़रूरत नहीं होगी चीतन मजाग करते हुए बोला नहीं नहीं ऐसा नहीं है वो तो मायरा को देखकर पता नहीं मुझे क्या हो जाता है वरना कोई दूसरा गुंडा होता तो शायद मैं इतनी अच्छे से फाइट नहीं कर पाती रिया ने अपनी तारीफ सुनकर शर्माते हुए कहा तभी रोहन बोला लेकिन तुम रोज खुद से ट्रेनिंग करती रहना हम आसपास ना हूँ तो इमर्जिंसी में ये तुम्हारे काम आएगी रोहन की ये बात सुनकर रिया ने हाम अपना सर हिला दिया उधर मयंक ने रिया से फाइट के बाद दर्ट से करा रही मायरा को बेट पर लिटा फिर उसके लिए मुझे उस रिया को जान से ही क्यों न मारना पड़े मायरा जजबातों में बहकर दहाडी इस पर मयंक ने मायरा का हाथ पकड़ा और कहा मायरा तुम भावनाव में भेकर कोई ऐसी बेवकूफी मत कर बैठना जिससे हमारा बना बनाया प्लैन चौपट हो जाए रिया के साथ कब और क्या करना है ये तुम मुझ पर छोड़ दो और मुझे बिना बताए कोई भी बड़ा कदम मत उठाना समझी ये सुनकर मायरा चुप रही और धीरे से अपनी पलके जप्ता कर इशारे में हाँ बोल दिया फिर मयंक वहां से जाने लगा लेकिन तभी वो गेट पर रुक कर पल्टा और बोला और हां ये रोहन का भूत अपने दिमाग से निकाल दो वरना अच्छा नहीं होगा इतना कहकर मयंक वहां से चला गया उधर मायरा गुस्से भरी निगाहों से मन ही मन कुछ सोचने लगी दूसरी और मायरा को फाइट में हराने के बाद रिया काफी खुश थी वो रोहन और हितेश कार में बैठ कर आहुजा कॉर्पोरेशन जा रहे थे चेतन अभी भी मयंक पर नजर रखने में बिजी था मिस रिया आज की जीत के बाद एक पार्टी तो बनती है कार ड्राइव कर रहा हितेश बोला हाँ जरूर रिया ने जवाब दिया फिर रिया रोहन के तरफ देख कर बोली आज तुम्हारी जॉप का क्या सीन है इस पर रोहन बोला आज मेरी डेशिफ्ट है ये सुनकर रिया बोली ओके तो हम नाइट में कुछ प्लान करते हैं पार्टी का इस पर रोहन ने हाँ में अपनी गर्दन हिला दी पीछे से पकड़ा और बोला कैसे हो पार्टनर जब रोहन पल्टा तो उसने देखा कि स्कूल ड्रेस में खड़ा ध्रुव एक बड़ी सी स्माइल के साथ उसे एक टक देखे जा रहा है तभी रोहन की नजर किंजल पर भी पड़ी जो थोड़ी ही दूर पर खड़ी रोहन को देख कर स्माइल पास कर रही थी गुद मॉर्निंग मिस किंजल रोहन एक फॉर्मल स्माइल के साथ बोला मौसी को गुद मॉर्निंग और मुझे हेलो हाई तक नहीं पास खड़ा ध्रुव रोहन को छेड़ते हुए बोला. इस पर रोहन ध्रुव के पास गया और उसके बालों को प्यार से भिखेरते हुए बोला. Good morning, ध्रुव. ये देखकर ध्रुव बड़ा खुश हुआ और जोश में आकर बोला. Good morning, partner. आज स्कूल नहीं गए तुम? रोहन ने ध्रुव से पूछा. तब ही किंजल बीच में बोल पड़ी. रोहन, क्या तुम आज ध्रुव को स्कूल छोड़ दोगे? वो मुझे थोड़ा काम भी है. और ध्रुव भी सुब ऐसे जिद कर रहा था कि आज में रोहन के साथ ही स्कूल जाऊंगा. इस पर रोहन ने हाँ में अपनी गर्दन हिला दी, जिसके बाद किंजल वहाँ से चली गई. चले पाटनर! ध्रुव रोहन का हाथ पकड़ कर बोला. ठीक है, चलो. रोहन ने कहा, और ध्रुव को गाड़ी में बिठा कर स्कूल के लिए निकल पड़ा. वैसे तुम मेरे साथ ही स्कूल क्यों जाना चाहते थे? कार ड्राइव कर रहे, रोहन ने पूछा. एक्चिली, मैं सोच रहा था कि आज निकिता को अपने दिल की बात कहई दूँ. उस दिन बर्थडे पर उस नील के बच्चे ने बीच में आकर सारा खेल बिगार दिया था. ओ, तो मतलब तुम निकिता को प्रोपोस करना चाहते हो? रोहन ने पूछा. इस पर ध्रुब के मोटे मोटे गाल शर्म के मारे टमाटर जैसे लाल पड़ गए और उसने रोहन के सवाल पर शर्मा कर हा मैं अपनी गर्दन हिला दी. लेकिन इसमें तुम्हें मेरी क्या मदद चाहिए. रोहन ने दिल्चस्पी लेते हुए पूछा. एक्चिली, निकिता को प्रोपोस करने से पहले मुझे कुछ सामान लेना था और किंजल मौसी के साथ मैं इस सामान लेता तो उन्हें शक हो जाता. ये किसी लड़की का चक्कर है. ध्रुब ने पूरा मैटर समझाया अगर मिस किंजल को पता चला, तो क्या वो तुम्हें प्रोपोस करने से मना करेगी? रोहन ने पूछा. इस पर ध्रुब बोला. नहीं, ऐसी बात नहीं है. लेकिन मौसी के सामने मैं निकिता की बात खुल कर नहीं कर सकता ना. मुझे शरम आती है. लेकिन तुम तो अब मेर खरीदना है. रोहन ने पूछा. वैसे मुझे भी कोई आइडिया नहीं है. मैं फर्स टाइम किसी लड़की को प्रोपोस कर रहा हूँ. तुम बताओ, तुमने तो बहुत सी लड़के को प्रोपोस किया होगा. दुरुब रोहन की ओर देखकर उससे पूछने लगा. इस पर तुम्हें अभी तक कोई लड़की पसंद नहीं आई? इस पर रोहन चुप रहा. फिर दुरुब बोला, अच्छा, समझ गया. तुम इतने हैंसम हो, तो तुम क्यों प्रोपोस करोगे? लड़किया तुम्हें प्रोपोस करती होंगी. इस पर रोहन बोला, हम, कुछ लड़ क्योंने वैसे प्रोपोस किया था, लेकिन मैंने ना बोल दिया. क्या रिया ने भी तुम्हें प्रोपोस किया? धुरुब ने दिल्चस्पी लेते हुए पूछा, लेकिन ये सवाल सुनकर रोहन सक पका गया, और बोला, मिसरिया मुझे क्यों प्रोपोस करेगी? इस पर क्यार का इजहार करेंगी? ये सुनकर रोहन चुप रहा, और एक पल के लिए इस बारे में सोच कर, ओक्वर्ड फील करने लगा. तुम ये सब छोड़ो, और ये बताओ कि सबसे पहले क्या लेना है? रोहन ने टॉपिक चेंज किया, जवाब मैं धुरुब बोला, जहां तक मैंने फिल्मा में देखा है, लड़का प्रोपोस करते हुए लड़की को गुलाब का फूल, गिफ्ट, टेडी बियर और धेर सारी चॉकलिट्स देता है, तो हम भी यही खरीद लेते हैं. इस पर रोहन ने हां में अपनी गर्दन हिला दी, और कुछ तेर बाद दुरुव क को भी उसके पैरेंट्स कार से ड्रॉप कर रहे हैं. ये देखकर दुरुव की धड़कने तेज हो गई और वो फिर से रोहन की कार में जाकर बैठ कया. क्या हुआ? वो आपस क्यों आ गए? रोहन ने पूछा, मुझे टर लग रहा है. दुरुव कांपते हुए बोला, दरो म तुमने वो एड नहीं देखा, डर के आगे जीत है. रोहन दुरुव को हिम्मत देते हुए बोला, तभी दुरुव ने गहरी सांस ली और एक हाथ में गुलाब का फूल और दूसरे में चॉकलेट्स और टेडी बेर लेकर निकिता की ओर बढ़ने लगा. रोहन भी वहाँ स उसका सारा सामान गिरा दिया. फिर नीन ने जमीन पर गिरे ध्रुव का कॉलर पकड़ा और बोला, निकिता को प्रपोस करने के बारे में सोचना भी मत. तो अब क्या होगा आगे? क्या करेगा ध्रुव? क्या उसके दिल की बात अधूरी रह जाएगी? और रोहन का क्या? व रोहन दिरुव को लेकर स्कूल आया था, जहां दिरुव अपनी क्रश निकिता को प्रपोस करने वाला था. लेकिन तभी उसका क्लासमेट नील वहां आया और उसने दिरुव को धक्का देकर गिरा दिया. इससे दिरुव के हाथ में पकड़े गुलाब का फूल, चॉकलेट और टेडी बेर समेट सारा सामान जमीन पर बिखर गया. नील ने दिरुव को कॉलर पकड़ा और उसे धमकाते हुए बोला, निकिता को प्रपोस करने के बारे में सोचना भी मत. ये देखकर रोहन दिरुव के पास आने ही वाला था, कि तभी दिरुव ने नील को धक्का दे देखकर रोहन वहीं रुग गया और देखने लगा कि अब दिरुव क्या करता है? इधर दिरुव की हिम्मत देखकर नील भी हयरान रहे गया. लगता है तो ऐसे नहीं मानेगा। इतना कहकर नील ने दिरुव पर हमला कर दिया, लेकिन दिरुव भी डर कर पीछे नहीं वो भी नील को मारने दोड़ा. अब दोनों एक दूसरे से भिड पड़े. कभी नील धुरुफ को मारता, तो कभी धुरुफ नील को एक लगा देता. तभी नील ने धुरुफ के पैर पर अपना पैर फसा कर उसे नीचे गिरा दिया. और फिर उसके ओपर बैठ कर बोला, बेटा, तुछ से ना हो पाएगा, निकिता को पाने का ख्याल अपने दिमाग से निकाल दे, निकिता मेरी है। इतना कहकर नील द्रुव के चहरे पर एक जोड़दार पंच मारने लगा, लेकिन तभी द्रुव ने नील का हाथ पकड़ लिया और उसे घूरते हुए बोला, निकिता मेरी थी, मेरी है और मेरी रहेगी। द्रुव ने नील का हाथ इतना कसकर पकड़ा था, कि नील चाकर भी खुद को छुड़ा नहीं पा रहा था। तभी द्रुव ने नील को जोड़ से धक्का दिया, और अपने उपर से दूर जमीन पर फेंक दिया। फिर द्रुव खड़ा हुआ और नील के ऊपर बैठ कया, इसके बाद उसने नील पर एक के बाद एक मुक्को की बरसात कर दी। इससे नील की हालत बहुत खराब हो गई। द्रुव ने उसे इतना मारा, कि नील के मुह से अब हलकासा खून भी आने लगा। द्रुव को आउट अफ कंट्रोल होता देखकर, रोहन बीच में आया, द्रुव बस करो लो तो हम एक बार डॉक्टर को चल कर दिखा देते हैं। इस पर द्रुव अपने कपड़ों की धूल जारते हुए बोला, इसकी कोई जरूरत नहीं है पार्टनर, मैं ठीक हूँ, और अब मुझे अपना अधूरा काम पूरा करना है। इतना बोलकर द्रुव ने जमीन पर पड़े फूल, चॉकलिट्स और टेडी बेर को उठाया और वो उन्हें लेकर निकिता की ओर जाने लगा। द्रुव की ये हिम्मत देखकर रूहन भी इंप्रेस हो गया। उधर दूर खड़ी निकिता भी नील और द्रुव की ये फाइट देख रही थी। वो भी हैरान थी कि कैसे हमेशा पिटते रहने वाले द्रुव ने आज नील की ही धुलाई कर दी थी। निकिता ये सब सोच ही रही थी कि तभी द्रुव उसके पास आ गया। फिर वो घुटने के बल बैठा और निकिता के हाथ में गुलाब का फूल देते हुए बोला। निकिता, I like you. क्या तुम मेरी कर्ल्फरेंड बनोगी। ये सुनकर निकिता शॉक्ड हो गई। हाला कि वो भी द्रुव को कहीं न कहीं दिल से चाहती थी। और फिर आज द्रुव उसके लिए जिस तरह से नील से लड़ा, वो देखकर निकिता बड़ी इंप्रेस हो गई थी। हाँ द्रुव, मैं तुम्हारी गल्फरेंड बनूँगी। निकिता ने गुलाब का फूल लेते हुए एक प्यारी सी स्माइल पास की। ये देखकर द्रुव की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। सची? द्रुव खुश होकर बोला और खुशी से नाचने लगा, लेकिन तभी उसकी निजर रोहन पर पड़ी, जो उसकी और एक मीठी मुस्कान के साथ देख रहा था। रोहन को देखकर द्रुव थोड़ा शर्माया और उसने नाचना बंद कर दिया। फिर वो रोहन के पास आकर बोला, पार्टनर, निकिता मान गई। इस पर रोहन ने द्रुव के बिखरे बाल चमाये और प्यार से बोला, ये तो बहुत अच्छी बात है, कॉंग्रेट्स। वैसे मैं ये तुम्हारे बिना कभी नहीं कर पाता, पार्टनर। द्रुव ने इतना कहकर रोहन को गले लगा लिया। लेकिन मैंने इसमें क्या किया, नील को तो तुमने अकेले ही हराया। रोहन कन्फ्यूज होकर बोला, इस पर द्रुव ने कहा, तुम्हारे साथ रहते हुए मैंने बहुत कुछ सीखा, कैसे कभी हार नहीं मानना चाहिए, अपने फेलियर से सीखना चाहिए, और जब तुमको उस दिन बहादुरी से गुंडों से लड़ते हुए देखा, तो मैंने भी सोच लिया, कि बड़ा होकर तुम्हारी तरह बनू हो गया, हलाकि उसने अपने चेहरे पर कोई भाव नहीं आने दिया, पस द्रुफ को गले लगाते हुए इतना बोला, तुम भी बेस्ट हो पार्टनर। पास जाता हुँ, हम बाद में मिलते हैं पार्टनर। इतना बोलकर, दुरुफ निकिता के पास चला गया, और दोनों एक दूसरे को प्यार से चॉकलेट खिलाने लगे। ये देखकर, रोहन को अच्छा महसूस हुआ, वो मुस्कुराता हुआ कार में बैठा, और फिर गया, तो उसने देखा कि किंजल कुछ लोगों के साथ एक बिजनस मीटिंग में विजी है। किंजल ने भी रोहन को तिर्चे निगाहों से देख लिया, लेकिन वो कुछ बोली नहीं और मीटिंग में मौजूद लोगों से बात करने लगी। दरसल किंजल कभी-कभी अपन इस बार तो तुम दोनोंने कोई गड़बर नहीं की। ये सुनकर रोहन थोड़ा नर्वस हुआ और उसने स्कूल में हुई द्रुव की फाइट की बात छिपाते हुए कहा। नहीं, कोई गड़बर नहीं हुई, सब कुछ सही रहा। रोहन ने इतना कहा ही था कि उसका मोब बजने लगा। जब रोहन ने अपने मोबाइल की स्क्रीन देखी तो उस पर ध्रुव का नंबर था। ध्रुव? रोहन के मुह से निकल पड़ा, जिसे पास खड़ी किंजल ने सुन लिया। फोन स्पीकर अन करके उठाना। किंजल ने कुछ गरबर की आशंका जताते मैं ध्रुव नहीं, सब इंस्पेक्टर दिली बोल रहा हूँ, आपका ध्रुव पुलिस स्टेशन में है, जल्दी से आ जाईए। ये सुनकर रोहन और किंजल दोनों हैरान रहे गए और साथ मैं बोल पड़े, पुलिस स्टेशन? तभी रोहन ने सब इंस्पेक्टर से इतना कहकर सब इंस्पेक्टर ने कॉल कट कर दिया। तभी किंजल बोली, क्या हुआ? पताओ, आज स्कूल में से क्या हुआ? इस पर रोहन बोला, मैं रास्ते में आपको सब बताता हूँ, हमें पहले फॉरण पुलिस स्टेशन के लिए निकलना चाहिए। किंजल ने रोहन की बात से अगरी किया और वो उसके साथ कार में बैट कर पुलिस स्टेशन के लिए निकल पड़ी। इधर रास्ते में रोहन ने किंजल को स्कूल में निकिता को लेकर हुई ध्रुव और नील की फाइट की सारी कहानी सुना दी। तो ध्रुव की एक गर्ल्फरेंड बन गई और उसने उसे बुली करने वाले बच्चे को फाइट में हराबी दिया। हम्, मेरी पीट पीछे ये लड़का इतना कुछ कर गया और मुझे कानो कान खबर तक नहीं हुई। किंजल ने रोहन से कहा, इस पर रोहन कुछ नहीं बोला। कुछ देर बाद दोनों पुलिस टेशन पहुँच गए। सबसे पहले रोहन पुलिस टेशन में घुसा, जिसे देखकर दुरुव खुशी से दौड़ते हुए उसके पास गया। रोहन, तुम आ गए। दुरुव खुश होकर रोहन को गले लगाने ही वाला था, कि तब ही उसने अपनी मौसी किंजल को गुसे में पुलिस टेशन के अंदर दाखिल होते देखा। ये देखकर दुरुव की खुशी गायब हो गई, और वो डरते हुए रोहन के पीछे जाकर छिप गया। पहले गलती करते हो और फिर चुप रहे हो, बताओ अब क्या किया तुमने। किंजल ने दुरुव को डांटते हुए पूछा। दुरुव कुछ बोलता, तभी पीछे से सब इंस्पेक्टर दिलीप आ गए। मैं बताता हूँ इस बच्चे ने क्या किया। स्कूल में दूसरे बच्चे के साथ मार पीट की। उसे इतना मारा कि उसके मुह से खून तक निकलाया। ये सुनकर रुहन बीच में बोल पड़ा, लेकिन पहले उस बच्चे ने दुरुव को मारना शुरू किया था। दुरुव तो बस अपना बचाओ कर रहा था, इसके चहरे पर भी चोटे आई हैं। और आपको हमारी बातों पर यकीन नहीं, तो आप स्कूल में लगे CCTV फुटेज चेक कर सकते हैं। ये सुनकर सब इंस्पेक्टर रुहन को घूरते हुए ध्यान से देखने लगा। रोहन मेरा बेस्ट फ्रेंड है। ये सुनकर सब इंस्पेक्टर हसने लगा, इतना बड़ा ताड जैसा लंबा आदमी, तुम जैसे चुटकू का दोस्त है। तभी किंजल बीच में आई और बोली, मैं दुरुव की मौसी हूँ, आप मुझसे बात कीजिए। इस पर सब इंस्पेक्टर ने किंजल की ओर देखा और कहा, देखिए, दुरुव ने नील नाम के जिस लड़के को मारा था, उसने अपने पापा को कहकर, पुलिस में दुरुव के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई है। यदि वो अपनी शिकायत वापस ले लेते हैं, तो मैं धुरुव को वार्निंग दे कर छोड़ दूँगा, अलाकि वो बहुत बड़े आदमी हैं, और तिनी आसानी से नहीं मानेंगे। इस पर किंजल गुस्से में बोली, मानना तो उसकी पापा जी को भी पड़ेगा, जस्ट वेट अन वाच। इतना कहकर, किंजल कोने में चली गई और मोबाईल पर एक नंबर डायल करके कुछ बात करने लगी। फिर कुछ देर बाद सब इंस्पेक्टर के मोबाईल पर एक कॉल आया। सामने मौजूद शक्स की आवाज सुन, वो थर-थर कापने लगा। और फिर किंजल से माफी मांगते हुए धुरुव को छोड़ दिया। उधर रोहन ये सब देख कर हैरान रह गया। अब वो ये जानने को बेताब था कि किंजल ने आखिर ऐसा किसे कॉल कर दिया, जिसके बाद सब इंस्पेक्टर भी डर कर कापने लगा। तुमने बिग बुल का नाम सुना है। बस ये समझ लो कि मैंने जिसे कॉल किया, वो बिग बुल का बेहत खास है। ये सुनते ही, रोहन की कान खड़े हो गए। फाइनली उसे किंजल के मुह से पहली बार बिग बुल के बारे में सुनने को मिला। आखिर वो यही सब पता लगाने तो इस नाइट क्लब में आया था। तो अब क्या होगा आगे? क्या रोहन किंजल से बिग बुल की और अगला अपिसोड सिर्फ पॉकेट एफेम पर। क्या रोहन ने अंजान बन कर पूछा। Now don't say कि तुम बिग बुल के बारे में नहीं जानते। किंजल ने आश्चरे करते हुए पूछा। I'm sorry, but मुझे नहीं पता। वैसे भी सिंगापूर शिफ्ट हुए मुझे ज्यादा वक्त नहीं हुआ। So हो सकता है इसलिए मैंने बिग बुल का कभी कोई नाम नहीं सुना। रोहन भोला बन कर फिर अंजान बना। इस पर किंजल बोली अब कैसी बताऊं तुम्हें। अच्छा, तुम फिलहाल के लिए इतना समझ लो। जैसे शेर जंगल का राजा होता है, वैसे बिग बुल इस सिंगापूर का राजा है। रोहन किंजल के इस जवाब से सेटेसफाइड नहीं हुआ। ये बात तो उसे पहले से ही पता थी। वो कुछ और काम का जानना चाहता था। अच्छा, वैसे ये बिग बुल करते क्या है। रोहन नहीं जानना चाहा। जवाब मैं किंजल बोली। धरे ये पूछो क्या नहीं करते हैं। शायद ही कोई ऐसा बड़ा बिजनस होगा जिसमें बिग बुल का हाथ ना हो। फाइनेंस, रियल एस्टेट, वेपन प्रोडक्शन, शिप प्रोडक्शन, इंटरनाशनल इंपोर्ट, एक्सपोर्ट और। किंजल कुछ और आगे बोलती। तब ही शिप प्रोडक्शन नाम सुनकर, रूहन के कान खड़े हो गए। उसने किंजल को बीच में टोकते हुए कहा। शिप प्रोडक्शन, क्या बिगबुल ये काम भी करते हैं? इस पर किंजल बोली, हाँ, इतना ही नहीं, उनकी एक बड़ी शिपिंग कमपणी भी है, बिग ईगल। ये नाम सुनते ही, रूहन के पैरों तले जमीन खिसक गई। बिग ईगल वही कमपणी है, जिसने दबलू होराइजन नाम के शिपिंग कमपणी को टेक ओवर कर लिया था। इसी कमपणी की शिप के पास ही, रूहन उसके दादा जी को मिला था। पहले तो रूहन को बिग बुल के तलाश सिर्फ इसलिय थी, क्योंकि वो अपने दादा जी की मौत का बदला लेना चाहता था। लेकिन अब उसके पास उसे ढूंडने की एक और वजह है। दा ब्लू होराइजन शिप से भी बिग बुल का कोई कनेक्शन है और शायद रूहन के माता पिता से भी। रूहन ये सब सोचते हुए बिग बुल के बारे में किंजल से और कुछ सवाल पूछने ही वाला था कि तभी किंजल बोल पड़ी, ये सब छोड़ो, तुम अपने बारे में बताओ, तुमने कहा कि तुम सिंगापूर कुछ समय पहले ही शिफ्ट हुए, तो इसके पहले कहा रहते थे, अब रोहन चाहकर भी किंजल से दोबारा बिग बुल से रिलेटेड कोई सवाल नहीं पूछ सकता था, क्योंकि अगर वो ऐसा करता, तो किंजल को उस पर शक हो जाता, इसलिए रोहन किंजल के सवाल का जवाब देते हुए बोला, मैं पहले मुंबई में रहता थ ये सुनकर किंजल बोली, ओ, मुंबई, मैं भी हमेशा से मुंबई जाना चाहती थी, लेकिन काम का आज मैं इतना उलजी रहती थी, कि टाइम ही नहीं मिला, वैसे तुम मुंबई से सिंगापूर क्यों आएं? अब असलियत में तो रोहन अपने दादा जी के कातिल और मॉम डैट को ढूंडने सिंगापूर आया था, लेकिन वो किंजल को ये सब कहां बताने वाला था, तो उसने सफाई से जूट बोलते हुए कह दिया, वो मैं जौब की तलाश में आया था, ये नाइट लब वाली ज जौब करने मुंबई से सिंगापूर आ गए, ऐसी जौब तो तुम्हें मुंबई में भी मिल जाती, किंजल ने आश्चरी करते हुए कहा, किंजल की बात मैं दम था, लेकिन रोहन के मुँँ से जूट का तीर निकल चुका था, इसलिए वो अपनी बात को कवर करते हुए बोला, एक्चली मैं मुंबई में बोर भी हो गया था, और कोई फॉरन कंट्री घूमना चाहता था, तो मैंने सिंगापूर चूज कर लिया, तो कैसा लग रहा है सिंगापूर, किंजल ने पूछा, बहुत ही बढ़िया, रोहन ने जवाब दिया, तभी किंजल का घर आ गय और रोहन ने गाड़ी रोक दी, ठीक है रोहन, हम फिर मिलते हैं, इतना कहकर किंजल गाड़ी से बाहर निकल गई, बाई पाटनर, एंद आज तुमने मेरी लिए जो कुछ भी किया, उसके लिए थैंक यू, अगर तुम ना होते, तो शायद ना में निकिता को प्रपोस कर और ना उस नील को सबक सिखा पाता, इतना कहकर द्रुव ने रोहन को गले लगा लिया, बदले में रोहन भी द्रुव से पूरे दिल से गले मिला, ये नजारा देखकर किंजल मन ही मन मुस्कुराने लगी, वो समझ गई कि रोहन का द्रुव की लाइफ में आना उसके लिए काफी अच्छा रहा, अब वो पहले से ज्यादा खुश और पॉजिटिव रहता है, रोहन क्या तुम आज का डिनर हमारे साथ करोगे? किंजल ने रोहन से कहा, ये सुनकर रोहन मन ही मन खुश हो गया, उसने सोचा डिनर के बहाने ही सही, उसे बिग बुल के बारे में किंज रोहन डिनर के लिए हाँ बोलने ही वाला था, कि तब ही उसका फोन बजा, ये रिया का कॉल था, रोहन ने जैसे ही कॉल उठाया, रिया सामने से बोली, रोहन, कहां रहे गए तुम, हमने डिसाइड किया था न, आज रात को मेरी मायरा से जीत की पार्टी करेंगे? इस पर रोहन बोला, वो मैं कुछ काम में बिजी हो गया था, क्या मेरा पार्टी में आना ज़रूरी है? रोहन ने मना करना चाहा, ताकि वो किंजल के साथ डिनर करके बिग बुल की जानकारी हासल कर सके, लेकिन रोहन का ये जवाब, रिया को पसंद नहीं आया, तुम पागल हो क्या रोहन? तुम्हारे बिना पार्टी कैसे होगी? मैं कुछ नहीं जानती, तुम फटा फट यहां आओ, हम साथ में डिनर करेंगे, और अगर तुम नहीं आये, तो मैं तुम्हें ढूटते हुए आ जाओंगी, फिर तुम कहीं भी हो, किसी भी काम में किंजल से कहा, सॉरी मिस किंजल, आपका डिनर ड्यू रहा, आज मुझे कुछ और काम आ गया है, तो जाना होगा। यह सुनकर किंजल को मन ही मन थोड़ा बुरा लगा, क्योंकि कई मर्द किंजल के साथ कुछ पल बिताने को मरते हैं, उसके साथ डिनर का मौका मिल जाए, त तो उन्हें ऐसा लगता है, जैसे जन्नत मिल गई हो, लेकिन यहां यह रोहन उसके डिनर के ओफर को ठुकरा रहा था, हाला कि किंजल ने अपनी नाराजगी को रोहन के सामने जाहिर नहीं होने दिया, और बोली, कोई बात नहीं, हम फिर कभी साथ में डिनर कर लेंगे, बहीं द्रोव भी उसके पीछे-पीछे जाने लगा, हाला कि इस दोरान उसकी नजर रोहन पर थी, और वो उसे एक स्माइल के साथ बाय का इशारा कर रहा था, जिस पर रोहन ने भी अपना हाथ हिला कर उसे बाय बोल दिया, कुछ देर बाद रोहन आउजा कॉर्पोरेशन आ गया, जहां रिया और हितेश उसका पहले से ही इंतजार कर रहे थे, कहां रहे गए थे तुम और पार्टी में आने से मना क्यों कर रहे थे, रिया रोहन को देखते ही उस पर बरस पड़ी, अरे वो द्रोव है ना, उसे पुलिस ने अरेस्ट कर लिया था, तो उसे लेने पूरी कहानी सुना दी, इस पर रिया आश्चरी से बोली, वाह, ये ध्रोव थोड़ा अलग बच्चा है, ये तो मैं उससे पहली बार मिलते ही समझ गई थी, लेकिन इतना अलग निकलेगा, ये नहीं सोचा था, बाइदवे, I am happy कि उसे उसका प्यार निकिता मिल गई, वर प्यार किया है, इस पर रोहन बोला, हाँ, ये सुनकर रिया हैरान रह गई, कौन थी वो, रिया ने फौरण रोहन पर सवाल दागा, और उसके जवाब का इंतिसार करते हुए, उसके करीब आ गई, एक्चुली वो थी नहीं, थे, मेरे दादा जी, एक वही थे, जिन्हें मै रोहन ने हमेशा दिल से चाहा, रोहन ने मासूम बनकर जवाब दिया, इस पर रिया ने अपना माथा पकड़ लिया, और बोली, अरे पगलू, मैं वैसे प्यार की बात नहीं कर रही, एक लड़की और लड़के के बीच जो प्यार होता है, जैसे गर्ल्फरेंड, बॉइफ उस इंसान से पूछ रही हूँ, जो खुलकर स्माइल भी बड़ी मुश्किल से करता है, वो प्यार क्या करेगा, ये सुनकर रोहन ने कुछ रियाक्ट नहीं किया, तभी हितेश बीच में बोला, तुम दोनों का बातों से पेट भर गया हो, तो अब खाने से भी पेट भर ल कार की पिछली सीट पर बैठ गया, और रोहन ने कार आगे बढ़ा दी, वैसे चलना कहा है, रोहन ने पूछा, मुझे नहीं पता, तुम बताओ, रिया बोली, इस पर रोहन ने हितेश की और देखा, और सेम सवाल इशारों ही इशारों में पूछ लिया, जवाब मैं स्ट्रीट फूड खाने का बहुत मन कर रहा है, वो होता है ना, बहुत ओईली और मस्ट स्पाइसी, वैसा कुछ, लेकिन आई नो कि मिस रिया को वो जगह पसंद नहीं आएगी, तो हम किसी फाइव स्टार होटल ही चल देते हैं, इतना बोलकर हितेश उदास हो गया, तब ह भी रिया बोली, क्यों, मुझे वो जगह क्यों पसंद नहीं आएगी, अमीर बनने से पहले मैंने भी पापा के साथ मुंबई की गलियों में बहुत स्ट्रीट फूड खाया है, और तुम्हारा आइडिया भी अच्छा है, मैं भी बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स का वही से बेस्ट स्ट्रीट फूड कहां मिलता है। लेकिन कभी इस स्ट्रीट में नहीं आई। रिया यहां का नजारा देख कर बोली, यह सिंगापुर की खाव गली है, यहां का खाना खाकर तुम्हारी तबियत मस्त हो जाएगी। हितेश बोला, तभी रोहन ने कार पार्क कर दी और रिया और हितेश के साथ फूड स्ट्री झाल स्ट्रीट में आई। अई। झाल झाल रिया रोहन के मुँँ में खाने की बाइट डालती तभी वहाँ एक पिंग कलर की कार आकर रुकी फिर उस कार में से पिंक स्कर्ट और टॉप पहनी दो खूपसूरत लड़कियां बाहर निकली उन लड़कियों को देख कर हितेश बड़ा खुश हो गया हलो सुन्दरियों क्या चाहिए तुम्हें हितेश ने बड़ी सी स्माइल के साथ पूछा इस पर उन दोनों लड़कियों ने अपने टॉप के अंदर से गन निकाल ली और रिया के उपर तांते हुए बोली ये लड़की इसकी लास चाहिए हमें ये सुनकर रिया को इतना बड़ा शौक लगा कि उसके हाथ से खाने की प्लेट जमीन पर गिर गई उन लड़कियों के हाथ में पकड़ी गन को अपनी और पॉइंट होता देखकर उसे ऐसा लगा जैसे यही उसका अंत है तो क्या होगा आगे? क्या रिया इन सुन्दर लड़कियों के हाथों मारी जाएगी? या फिर रोहन उसे बचा लेगा? आखिर कौन है ये कातल सुन्दरियां और किसमें भेजा है इन्हें? जानने के लिए सुनिए सीक्रेट मिलेनियर का अगला एपिसोड सिर्फ पॉकेट एफेंपर रिया रोहन और हिदेश के साथ स्ट्रीट फूड का आनंद ले रही थी कि तभी पिंक कार से दो खूबसूरत लड़कियां बाहर निकली और रिया के उपर गन तान कर बोली हमें इस लड़की की लाश चाहिए ये देखकर रिया के हाथ में पकड़ी खाने की प्लेट जमीन पर जा गिरी रिया ने अपने मोह का कौर अभी निगला भी नहीं था कि इन दो खूखार लड़कियों ने अपनी गन से फायर कर दिया लेकिन तभी रोहन बिजली की रफ्तार से आया और रिया को अपनी और जटके से खीच लिया इससे उन दो लड़कियों का बार खाली चला गया फिर रोहन रिया के सामने खड़ा हो गया इस पर उन दोनों में से एक खुबसूरत लड़की बोली सामने से हट जाओ हम तुम्हें नुकसान नहीं पहुचाना चाते हमें बस वो लड़की चाहिए ये बात रोहन को बड़ी अजीब लगी क्योंकि अब तक जितने भी दुश्मन रिया को मारने आये थे उन्होंने बीच में आने वाले रोहन की जान की कभी कोई परवा नहीं की थी लेकिन ये दो हमलावर लड़कियां गन हाथ में होने पर भी रोहन पर फायर नहीं कर रही थी रिया को हाथ भी लगाने से पहले तुम्हें मुझ से निपटना होगा मैं पीछे नहीं हटने वाला रोहन सीना तान कर बोला इस पर उन दोनों लड़कियों ने एक दूसरे का मुह देखा और इशारों है इशारों में पूछा कि अब क्या करना है इस लड़के का फिर दोनों ने एक साथ अपनी गन अंदर रख ली फिर वो रोहन को देख कर बोली ठीक है हम तुम्हारी जान तो नहीं ले सकते लेकिन तुम्हें दो चार लगा कर सबक तो सिखा ही सकते है ये बात रोहन को फिर से बड़ी जीब लगी आखिर क्यों ये दो लड़कियां सिर्फ रिया की जान लेना चाहती है और मुझे मारने में इतना ही चक रही है रोहन मन ही मन ये सोच रहा था कि तब ही पिंक स्कर्ट पहनी वो दो लड़कियां रोहन पर तूट पड़ी और देखते ही देखते रोहन पर लड़कियों के किक और पंच की बरसात होने लगी लेकिन रोहन भी पीछे हटने वाला मैंसे कहा था उसने भी इन लड़कियों के सभी वारों को अपने हाथ और पैर की शील्ड बना कर ब्लॉक कर दिया अब वैसे तो रोहन अकेला ही इन दो लड़कियों से निपटने के लिए काफी था लेकिन वहां खड़े हितेश से रहा नहीं गया वो भी इन खूपसूरत हसीनाओं से दो-दो हाथ करने को मरा जा रहा था ऐसे मैं वो भी खुशी-खुशी बीच मैदान में कूद गया अब रोहन पहली लड़की के साथ दो-दो हाथ कर रहा था तो हितेश दूसरी के ऊपर अपने हाथ साफ कर रहा था उधर रिया पीछे खड़ी ये सब ध्यान से देख रही थी उसे इस बार डर नहीं लग रहा था शायद इसी लिए कि वो जानती थी रोहन और हितेश सब समहल लेंगे इसके अलावा रिया भी रोहन से ट्रेनिंग ले चुकी थी तो जरूरत पढ़ने पर वो भी अपना सेल्फ डिफेंस कर सकती थी हाला कि रिया अकेली इन दो लड़कियों से फाइट करने के बाद उनके सामने टिक पाएगिया नहीं ये कहना मुश्किल था क्योंकि ये लड़कियां दिखने में भले ही दुबली पतली और चुईमुई टाइप थी लेकिन इनकी फाइटिंग स्किल्स इतनी जोरदार थी कि रोहन और हितेश को भी इन्हें धूल चटाने में टाइम लग रहा था तभी रोहन ने सोचा कि अब बहुत हुआ सामने फीमेल ओपनेंट होने के कारण रोहन ने अपनी पावर को होल्ड पर रखा हुआ था लेकिन जब बात रिया की सेफटी की आती है तो रोहन न आव देखता है न ताव और दुश्मन को धूल चटा ही देता है इस बार भी उसने ऐसा ही किया उसने अपने अंदर की असली पावर को बाहर निकाला और एक मिनट में ही पहली खुबसूरत लड़की को जमीन पर चित कर दिया उधर हितेश को अभी भी दूसरी हमलावर लड़की को हराने में दिक्कत हो रही थी ये देखकर रिया भी बीच मैदान में कूद पड़ी फिर रिया और हितेश दोनों ने मिलकर किसी तरह से उस दूसरी लड़की को भी जमीन पर धराशाई कर दिया उधर रोहन के मन में अभी भी ये जिग्यासा उफान मार रही थी कि आखिर ये दोनों लड़कियां उसे जान से मारने में इतना हिच्किचा क्यों रही थी ऐसे मैं उसने जमीन पर अधमरी पड़ी उस लड़की को उठाया और उससे पूछा तो मुझे जान से क्यों नहीं मारना चाहती थी इस पर वो लड़की लडख़डाती जुबान में बोली वो, वो मेरी बॉस ने साफ साफ कहा था कि रोहन को कोई नुकसान नहीं पहुचना चाहिए बस, बस रिया का काम तमाम करना ये सुनकर रोहन और पास खड़ी रिया दोनों ही शौक हो गए कौन है तुमारी बॉस जवाब जानने को बेताब रोहन ने पूछा लेकिन तब ही जमीन पर थोड़ी दूर पड़ी दूसरी हमलावर लड़की फुर्ती से खड़ी हुई और अपनी साथ ही लड़की को उठा कर कार में डाल कर वहां से भाग निकली ये सब कुछ इतनी तेजी से हुआ कि कोई कुछ समझ ही नहीं पाया तुम्हें क्या लगता है? किसने भेचाओगा इन है? रिया ने रोहन से पूछा पता नहीं पर ये तो कन्फर्म है कि उनकी बॉस एक लड़की है लेकिन अब सवाल ये उटता है कि वो लड़की कौन है जो तुम्हारी जान लेना चाहती है लेकिन मेरी नहीं उसे मेरी इतनी परवा क्यों है? रोहन और रिया दोनों इस बारे में सोच ही रहे थे कि तभी दोनों के मुह से फटाक से एक साथ निकल पड़ा माईरा? मुझे तो यकीन नहीं होता क्या माईरा सच मुच इतना नीचे गिर सकती है? रिया डिसपॉइंटमेंट के साथ बोली जलन! मिस रिया जलन! ये एक ऐसी चीज है जो किसी भी लड़की का दिमाग खराब कर सकती है और जितना मैंने अब्जर्व किया है माईरा रोहन को चाहती है और उसे आपकी और रोहन की दोस्ती खलती है इसलिए इस बात के चांद सादा है कि इस हमले के पीछे माईरा का ही हाथ है हितेश ने अपना अंदाजा लगाते हुए कहा ये सुनकर रिया का दिमाग और भी खराब हो गया ये भाई बेहन दोनों ने मेरी नाक में दम कर रखा है पता नहीं इनसे कैसे चुटकारा में लेगा इतना बोलकर रिया कुछ सोचने लगी फिर रोहन से बोली अब क्या करना है इस माईरा का मन तो कर रहा है इसे अभी धक्के मार कर अपने बंगले से बाहर फेंक दूँ इस पर रोहन बोला अभी हमारे पास कोई ठोस सबूत नहीं है कि ये अटैक मायरा ने ही करवाया था हाला कि मुझे भी यही लगता है कि इस हमले की पीछे उसका ही हाथ होगा इसलिए अभी हमें पहले से और भी ज्यादा सतरक रहना होगा इस पर रिया ने हा में अपनी गर्दन हिला दी फिर सभी अहुजा के बंगले पर लोट आए यहां रिया और रोहन जैसे ही डाइनिंग एरिया में घुसे उन्हें माईरा सोफे पर बैठी दिखाई दी हरे बहना तुम आ भी गए इतनी जल्दी मुझे तो लगा कि आज तुम आओगी ही नहीं माईरा रिया को घूरते हुए बोली हां तुमने तो पूरा इंतिजाम कर रखा था मेरे ना आने का लेकिन तुम इसमें भी फेल हो गई जैसे मेरी साथ फाइडिंग कॉम्पिटिशन में फेल हुई थी रिया ने नहले पर दहला मारते हुए कहा ये सुनकर माईरा का दिमाग खराब हो गया लेकिन उसने अपने गुसे को कंट्रोल किया और भोली बनते हुए बोली क्या बात कर रही हो बहना मैं कुछ समझी नहीं मुझे लगा तुम आज अपनी जीत का जश्न मना रही होगी रात भर इंजॉय करोगी इसलिए आज नहीं आओगी लेकिन हमेशा की तरह तुमने मेरी बातों का गलत मतलब ही निकाल लिया तुम्हारी हर बात का क्या मतलब होता है मैं अच्छे से जानती हूँ इसलिए मेरी सामने ज्यादा खोशियार बनने की कोशिश मत करना और वैसे भी मैं आज बहुत ठक चुकी हूँ और मेरी पास तुम्हारे मूह लगने का फालतू टाइम नहीं है। इतना बोलकर रिया गुस्से में अपने कमरे में चली गई। हाला कि रोहन वहीं खड़ा रहा और मायरा को शक भरी निगाहों से घूरता रहा। रोहन के एक्स्प्रेशन्स देख कर मायरा भी समझ गई। कि रोहन उससे नाराज है और शायद उसे उस पर शक भी है। ऐसे में वो रोहन का ध्यान भटकाते हुए बोली। रोहन डियर वैसे आज तुम बड़े हैंसम लग रहे हो और ये शर्ट तो तुम पर बहुत जच रही है। कहां से ली। इस पर रोहन ने कोई रियाक्ट नहीं किया। फिर वो मायरा को घूरता हुआ उसके पास आया और बोला। देखो मायरा अभी भी वक्त है सुधर जाओ। अगर तुम्हारी वजह से रिया को कुछ भी हुआ तो इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा। इस पर रोहन बोला, I am 100% sure तुम सब समझ रही हो कि मेरा इशारा किस ओर है। लेकिन एक बात जान लो, जिस दिन मुझे पक्के सबूत मिल गए, वो दिन इस घर में तुम्हारा आखरी दिन होगा। इतना बोलकर रोहन भी वहाँ से जाने लगा। रोहन की ये बात मायरा की दिल में ऐसी चुभी, जैसे कोई बड़ा सा कांटा किसी नाजुक सी एडी में चुपता है। मायरा को यकीन नहीं हुआ कि अब तक वो जिस रोहन को चाह रही थी, उससे प्यार से बात कर रही थी, वो उस रिया की बच्ची के चक्कर में उसे धमका रहा था। रोहन और रिया, अब इन दोनों का कुछ करना होगा। मायरा ने मन ही मन सोचा, और वो फिर अपने कमरे में चली गई। उधर रोहन और चेतन आपस में बात कर रहे थे। रोहन ने चेतन को आज रिया पर हुए हमले और मायरा पर शक वाली बात बता दी। इस पर चेतन बोला, तो आप सिर्फ भाई ही नहीं, बलकि बेहन भी रिया की जान की दुश्मन बन गई है। अब पानी सिर से उपर जा रहा है। रोहन, मेरी मानो, तो हमें जल्द ही इन दोनों पर कोई एक्शन लेना चाहिए। जवाब मैं रोहन बोला, एक्शन तो मैं भी लेना चाहता हूँ, बट पहले हमें मयंक के उस नए दोस्त अन्ना के बॉस की जानकारी मिल जाए। फिर देखते हैं इन भाई भेहन का क्या करना है। वैसे तुमने आज भी मयंक को फॉलो किया ना, कुछ मिला, इस पर चेतन बोला, कुछ खास नहीं, अभी भी मयंक जाद एक्टिव नहीं दिख रहा है, शायद वो भी उस अन्ना के बॉस की मदद का इंतजार कर रहा है। ठीक है, लेकिन तुम मयंक पर से एक दिन भी नजर मत हटाना, वो कभी भी कुछ भी कर सकता है। रोहन की ये बात सुनकर, चेतन ने हां में अपना सर हिला दिया। अगली सुभह रोज की तरह, रिया, रोहन और हितेश, आहुजा कॉर्पॉरेशन के लिए निकल गए। उधर चेतन, मयंक को फॉलो करते हुए, उसकी पीछे चल पड़ा। कुछ देर बाद रोहन की गाड़ी, आहुजा कॉर्पॉरेशन आकर रुख गई। तो क्या आज भी तुम्हारी डेशिफ्ट है। रिया ने पूछा, जिस पर रोहन ने हां में अपना सर हिला दिया। ठीक है, तो फिर रात में मिलते हैं। रिया ने कहा, और वो आहुजा कॉर्पॉरेशन के अंदर चली गई। उसके पीछे हितेश भी जाने लगा। सुनो हितेश, रोहन ने हितेश को रोका। हाँ, बोलो रोहन। हितेश पलट कर बोला। इस पर रोहन कुछ देर रोका और बोला। कुछ नहीं, बस सावधान रहना, रिया का ख्याल रखना। दरसल कल रात रिया पर हुए हमले के बाद, रोहन की टेंशन बढ़ गई थी। अब सिर्फ आहुजा के दुश्मन ही नहीं, बलकि मयंक और मायरा भी रिया की जान लेने पर तुले थे। हितेश भी रोहन की चिंता भाब गया। तुम टेंशन मतलो रोहन, मैं रिया को कुछ नहीं होने दूँगा। हितेश ने फुल कॉन्फिडेंस से कहा। इस पर रोहन ने अपनी पलकें जपका कर, आखों ही आखों में हितेश को थेंक्यू कहा, और वो वहाँ से निकल पड़ा। फिर रोहन की गाड़ी, अल्फा लाइफ नाइट लब के बाहर आकर रुकी। रोहन अपनी कार पार करने ही वाला था, कि तभी उसके पास से एक टैक्सी गुजरी, जिसे देखकर रोहन के पैरो तले जमीन खिसक गई। क्योंकि उस टैक्सी में जो शक्स सवार था, वो कोई और नहीं, बलकि वही ब्लू स्टोन लॉकेट वाला शक्स था, जो रोहन को हर जगह दिखकर गायब हो जाया करता था। ऐसे में रोहन ने फॉरण अपनी गाड़ी मोड़ी, और उस टैक्सी का पीछा करने लगा। उधर टैक्सी में बैठा, वो ब्लू स्टोन वाला शक्स इस बात से अंजान था, कि रोहन उसका पीछा कर रहा है। कुछ देर फॉलो करने के बाद, टैक्सी एरपोर्ट पर आकर रुकी, यह यहां क्यों आया है। रोहन ने मन ही मन सोचा, फिर वो लॉकिट वाला शक्स टैक्सी से निकल कर एरपोर्ट के अंदर घुज गया। ऐसे में रोहन ने भी अपनी गाड़ी बाहर पार्क की, और उस शक्स का पीछा करता हुआ एरपोर्ट के अंदर चला गया। रोहन ने उस शक्स को पकड़ना चाहा, लेकिन वो भीड में किसी तरह से उससे बच निकला, और अपनी फ्लाइट पर ऑन बोर्ड होने लगा। अब रोहन ये जानना चाहता था, कि आखिर ये शक्स फ्लाइट लेकर कहा जा रहा है। ऐसे मैं उसने एरपोर्ट पर मौझूद स्टाफ से पूछा, एक्स्क्यूज मी, क्या आप मुझे बता सकते हैं, कि ये जो अभी-अभी सारे पैसेंजर्स यहां से निकले, उनकी फ्लाइट कहां जा रही है। जवाब में एरपोर्ट स्टाफ की एक लड़की बोली, सर, वो फ्लाइट तो अमेरिका जा रही है। ये सुनकर रोहन सोच में पढ़ गया। रोहन ये सोच ही रहा था कि तभी उसका फोन बजा। हां रिया, बोलो। रोहन ने कॉल उठाते हुए कहा। जवाब में रिया बोली, रोहन, गैस वट, हम अमेरिका जा रहे हैं। ये सुनकर रोहन हैरान रह गया। तो आखिर कौन है ये ब्लू स्टोन वाला शक्स। क्यों जा रहा है ये अमेरिका। और रिया भी रोहन को लेकर अमेरिका क्यों जाना चाहती है। आखिर क्या चल रहा है ये सब जानने के लिए सुनिए सीक्रेट मिलेनियर का अगला एपिसोड सिर्फ पॉकेट एफेम पर।